हेलो बच्चों, क्या हालचाल? बहुत सारे सारे के सारे बहुत ही अच्छे से मजे में होंगे, मस्ती मार रहे होंगे। स्वागत है आपका pw के प्लेटफॉर्म पर। और हम स्टार्ट कर चुके थे हमारी master 30 series. Master 30 series में हम हमारा एक लेक्चर जैव प्रक्रम लगभग पूरा कंप्लीट कर चुके थे। और बता दूं मैं कि Master 30 सीरीज के अंदर हम जो 30 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न होते हैं उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। ठीक है, ये सीरीज हमने Master 30 नाम रखा है। जनरली इसके नाम में UP board, Bihar board भी जुड़ा हुआ है, लेकिन ये सभी बोर्ड के बच्चों के लिए उतनी ही जरूरी है जितनी कि UP board और Bihar board के लिए। ठीक है, तो Master 30 का आज हमारा सेकंड लेक्चर है और सेकंड लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं जैव प्रक्रम। तो हम पुराने लेक्चर में पढ़ चुके थे, अभी हमारे पास में आता है नियंत्रण एवं समन्वय। नियंत्रण एवं समन्वय और नियंत्रण और समन्वय के जो 30 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। ठीक है मेरे भाई, तो बात कुछ ऐसी है कि भाई पुराना जो जैव प्रक्रम है उसके लिए बहुत ही ज़्यादा धन्यवाद, जितना भी अच्छा लेक्चर आपको समझ में आया उसके लिए बहुत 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 शुक्रिया। यहीं पर हम जो आज सेकंड लेक्चर नियंत्रण और समन्वय के बारे में पढ़ने वाले हैं, नियंत्रण और समन्वय भी सेम जैव प्रक्रम की तरह बहुत अच्छे से क्रिस्टल क्लियर होगा और इसके जो 30 महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उसके बारे में हम पूरी की पूरी चर्चा करेंगे। ठीक है बेटा, तो आगे ही हम हमारा अगर बात करें कि भाई हम क्या पढ़ने वाले हैं आज के लेक्चर में, तो हमारा जो नियंत्रण और समन्वय है, नियंत्रण और समन्वय की अगर हम बात करें, नियंत्रण और समन्वय इसे हम चार अलग अलग पार्ट्स में डिवाइड कर चुके हैं। सबसे फर्स्ट अगर सबसे पहला अगर हम देखें तो हमारे पास में है तंत्रिका तंत्र, दूसरा अगर हम देखें तो हमारे पास में आता है मानव मस्तिष्क, तीसरा अगर हम बात करें तो आया क्या, पादपों में समन्वय, और चौथा है हमारे पास में क्या, जंतुओं में समन्वय। ठीक है बेटा, तो बात ऐसी कि नियंत्रण और समन्वय इन चार अलग अलग सब टॉपिक्स के अंदर डिवाइडेड है और इन्हीं चार सब टॉपिक्स के इन्हीं चार सब टॉपिक्स के जो 30 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न बनने वाले हैं, कौन कौन से प्रश्न बन सकते हैं इसमें, तो वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की हम बात करेंगे, इसके अलावा हम अति लघुत्तरीय प्रश्नों की बात करेंगे और लघुत्तरीय के साथ में हम बात करेंगे किसकी, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की। मतलब ये पूरा लेक्चर नियंत्रण और समन्वय के लिए, नियंत्रण और समन्वय के लिए ये एक अकेला लेक्चर बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इसमें हम लगभग सारे ही तरह के प्रश्नों के ऊपर चर्चा करने वाले हैं, उन्हें पढ़ने वाले हैं और इस तरह से समझेंगे कि आपको यहीं के यहीं पर क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा। ठीक है बेटा, तो स्टार्ट कर रहे हैं हम हमारा आज का लेक्चर और लेक्चर का पहला ही सवाल हमारे पास में आएगा। पहला ही सवाल है हमारे पास में, मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है, मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है। ठीक है बेटा, तो पहला ही सवाल में पूछा है उसने कि भाई मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा होता है, तो मस्तिष्क के बारे में आज अभी अब हम सारी की सारी चर्चा कर लेते हैं, जिससे कि इससे बनने वाले, मस्तिष्क से बनने वाले जितने भी इंपॉर्टेंट, जितने भी आईएमपी सवाल है वो आपके यहीं पर क्लियर हो जाएंगे। ठीक है बेटा, तो बात कर रहे हैं हम किसकी, मस्तिष्क की बात कर रहे हैं। बात कर रहे हैं हम किसकी, मस्तिष्क की बात कर रहे हैं। और मस्तिष्क की जब हम बात कर रहे हैं तो सबसे पहले तो इसका जो डायग्राम है वो आपको पता होना चाहिए। ठीक है बेटा, तो इस मस्तिष्क के अंदर अगर हम बात करें तो तीन महत्वपूर्ण, तीन महत्वपूर्ण अलग-अलग इसे भागों में विभाजित किया जाता है। तीन अलग-अलग भागों के अंदर इसे क्या किया जाता है, विभाजित किया जाता है। और इन तीन अलग-अलग भागों को, इन तीन अलग-अलग भागों को हम नाम दे देते हैं क्या बोले, पहला तो नाम होता है अग्र मस्तिष्क, पहला नाम होता है क्या, अग्र मस्तिष्क। दूसरा नाम होता है हमारे पास में क्या बेटा, बोले पश्च मस्तिष्क। तीसरा भाग हुआ हमारे पास में क्या, बोले नाम आएगा मध्य मस्तिष्क। क्या नाम आया बेटा, मध्य मस्तिष्क। तो इन तीन अलग-अलग भागों में विभाजित होता है, इन तीन अलग-अलग भागों में विभाजित होता है कौन, मस्तिष्क विभाजित होता है। ठीक है बेटा, अब बात यह है कि गुरुजी तीन अलग-अलग भागों में तो विभाजित है, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क, लेकिन ये तीनों की तीनों भाग, ये तीनों की तीनों भाग मस्तिष्क में कहां कहां पर होते हैं, ये जो तीनों की तीनों भाग हैं ये मस्तिष्क में कहां कहां पर होते हैं और इनका काम क्या होता है, इनका काम क्या होता है। तो यदि हम बात करें इसके अंदर, मस्तिष्क के अंदर इसके भागों के बारे में अगर बात करें तो सबसे पहला जो हमने पढ़ा है क्या, बोले सबसे पहला जो हमने नाम सुना है क्या, अग्र मस्तिष्क। पहला ही नाम हमने सुना है क्या, अग्र मस्तिष्क। तो अग्र मस्तिष्क के बारे में अगर हम बात करें, अग्र मस्तिष्क के बारे में अगर हम बात करें तो इस अग्र मस्तिष्क के तीन अलग-अलग भाग होते हैं। अग्र मस्तिष्क के तीन अलग-अलग भाग होते हैं। अब कौन-कौन से भाग होते हैं, तो बोले तीन अलग-अलग भागों में जो सबसे पहला होता है, तीन अलग-अलग भागों में जो सबसे पहला होता है बेटा, इस पहले ही भाग को हम नाम दे देते हैं किसका, बोले इस पहले ही भाग का नाम होता है, इस पहले ही भाग का नाम होता है प्रमस्तिष्क नाम होता है। क्या नाम होता है बेटा, तो बोले इस पहले भाग का नाम हुआ हमारे पास में क्या, प्रमस्तिष्क, इसे हम नाम देते हैं। ठीक है, इतनी कहानी समझ में आ रही है। तो प्रमस्तिष्क जो है, प्रमस्तिष्क की हम बात कर रहे हैं, प्रमस्तिष्क, प्रमस्तिष्क की अगर हम बात करें तो बोले इसके साथ में सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो प्रमस्तिष्क है ये मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है। किसकी बात कर रहे हैं हम, प्रमस्तिष्क की बात कर रहे हैं। प्रमस्तिष्क मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है और इसी को, इसी को हम इंग्लिश में एक नाम दे देते हैं क्या, बोले इसका इंग्लिश में नाम हो जाता है सेरेब्रम नाम हो जाता है। इंग्लिश में इसका नाम हो जाता है क्या, सेरेब्रम। ये इंग्लिश नाम आपको ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि वस्तुनिष्ठ प्रश्न में ये परेशान कर सकता है। ठीक है बेटा, तो पहला भाग अग्र मस्तिष्क के पहले भाग की अगर हम बात करें तो हमारे पास में आया है क्या, बोले प्रमस्तिष्क आया है। क्या नाम आया हमारे पास में, प्रमस्तिष्क। अब इसके बारे में सबसे बड़ी बात यह है कि ये मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है, ये मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है। ठीक है, सबसे बड़ा भाग जो है मस्तिष्क का वो कौन सा हो गया हमारे पास में? प्रमस्तिष्क हो गया। ठीक है बेटा, अब दूसरी अगर हम बात करें यहाँ पर तो इसका काम होता है, इसका काम होता है ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण करना। किसका नियंत्रण करना? ऐच्छिक, ऐच्छिक गतियों का नियंत्रण करना। अब बात यह आती है कि गुरुजी ये जो ऐच्छिक गति है वो क्या होती है, ऐच्छिक गति क्या होती है? तो भाई दो नाम आएंगे हमारे बायोलॉजी के अंदर। पहला तो आता है क्या बोले ऐच्छिक, और दूसरा आता है क्या अनैच्छिक। ऐच्छिक की अगर हम बात करें तो उसका मतलब ये है कि जो हमारी इच्छा से होगा उसे हम रखेंगे किसके अंदर? ऐच्छिक के अंदर रखेंगे। और अनैच्छिक का मतलब होगा जो हमारी इच्छा से नहीं हो, जिसके ऊपर हमारा कोई भी कंट्रोल नहीं हो, उसे हम नाम दे देंगे क्या? अनैच्छिक नाम दे देंगे। ठीक है बेटा, इतनी कहानी समझ में आ रही है। तो पहला तो हुआ क्या बोले ऐच्छिक। ऐच्छिक का मतलब क्या बोले जिसके ऊपर हमारा नियंत्रण है उसे हम बोलेंगे ऐच्छिक, और अनैच्छिक मतलब जिसके ऊपर हमारा नियंत्रण नहीं है उसे हम नाम दे देंगे किसका? अनैच्छिक का नाम दे देंगे। तो जितनी भी ऐच्छिक गतियां हैं, जैसे कि मैंने कहा कि मुझे यहां से चल के कहीं और जाना है, मतलब वो मेरी इच्छा है चल के जाना, वो ऐच्छिक गति है। और ऐच्छिक गति किसके नियंत्रण में होगी बेटा? तो वो प्रमस्तिष्क के नियंत्रण में होगी। ऐच्छिक गति किसके नियंत्रण में हो गई? प्रमस्तिष्क के नियंत्रण में हो गई। दूसरा हमने कहा कि यह मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है। इसके अलावा, इसके अलावा इसमें ध्यान रखना कि इसमें विभिन्न ग्राही के लिए, विभिन्न ग्राही के लिए संवेदी क्षेत्र होते हैं। विभिन्न ग्राही के, विभिन्न ग्राही के क्या होते हैं इसके अंदर? संवेदी क्षेत्र होते हैं बेटा। क्या होते हैं? संवेदी क्षेत्र। अब ये क्या चीज होती है तो सुनना जरा ध्यान से। होता क्या है कि हमारे मस्त, हमारे पूरे शरीर के अंदर बोले कुछ अलग-अलग अंग होते हैं जिन्हें हम बोलते हैं संवेदी अंग। संवेदी अंग का मतलब होता है जो हमारे बाहर के वातावरण से सूचनाओं को क्या करते हैं, एकत्र करते हैं। जैसे आपके सामने अगर दिन का समय है तो आपकी आंखें पता लगा रही है, रात का समय है तो आपकी आंखें पता लगा रही है। मतलब जो आंखें हैं वो आपके लिए दिन और रात, मतलब कि जो प्रकाश है उसको पता लगाने का काम कर रही है। मतलब आंखें आपकी क्या हो गई, संवेदी अंग हो गई। दूसरा मैंने कहा आपकी त्वचा के ऊपर कुछ गर्म लगा या फिर कुछ ठंडा लगा तो भी क्या होगा, बोले वो पता लगाएगी, मतलब आपकी जो त्वचा है वो भी क्या है, संवेदी अंग है। ठीक है बेटा, तो आंखें हुआ या फिर हमारी त्वचा हुई या फिर हम बात करें कानों की बात करिए, सारे के सारे क्या होते हैं बोले ये संवेदी अंग में आते हैं। और संवेदी अंग के पास में कुछ विशिष्ट कोशिकाएं होती हैं। संवेदी अंग के पास में कुछ विशिष्ट कोशिकाएं होती हैं। इन कोशिकाओं का काम होता है कि जो सूचना है उसको क्या करना, बोले पकड़ना, कैच करना। सूचनाओं को कैच करने का काम किसके पास में होता है, ग्राही के पास में होता है। जैसे आपकी जो जीभ है, जो जिह्वा है, इसके पास में छोटे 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 से क्या है, ग्राही है। इन ग्राही का काम है कि जो भी टेस्ट, जो भी चीज आपने खाई है उसका क्या लेना, बोले उसका टेस्ट लेना, और उस टेस्ट को वो कहाँ भेज देता है, उस टेस्ट का जो मैसेज है, जो सिग्नल है, वो कहाँ भेज देता है, ब्रेन के पास में भेज देता है। ब्रेन के किस हिस्से के पास भेजेगा, तो प्रमस्तिष्क के पास में, सेरेब्रम के पास में भेजेगा। ठीक है, इसलिए हमने लिखा है कि विभिन्न ग्राही के संवेदी क्षेत्र कहां पर होते हैं, प्रमस्तिष्क के अंदर होते हैं। किसके अंदर, प्रमस्तिष्क के अंदर। आपसे पूछा अगर जाए कि आप अलग-अलग चीजों का स्वाद लगा पा रहे हो मस्तिष्क के किस हिस्से की वजह से, प्रमस्तिष्क की वजह से। ठीक है बेटा। दूसरा आपसे पूछा जाए कि भाई आपको कुछ ठंडा या फिर गर्म अगर टच हुआ है, या फिर हम कहें कि कोई विशेष प्रकार की आपको फ्रेगनेंस आई है, खुशबू अगर आई है, तो वो कौन पता लगाएगा, प्रमस्तिष्क पता लगाएगा। क्यों बोले, इसके अंदर कुछ अलग-अलग संवेदी क्षेत्र होते हैं, अलग-अलग जगहें होती हैं जिनका काम है कि भाई किसी गंध को पहचानना या फिर कोई स्वाद को पहचानना, वो सारा की सारा काम किसके पास में होता है, प्रमस्तिष्क के पास में होता है बेटा। ठीक है बेटा। तो यहां पर हमारे पास में अग्र मस्तिष्क का पहला हिस्सा होता है जिसका नाम हुआ है क्या, प्रमस्तिष्क नाम हुआ। यहीं पर, यहीं पर अगर हम बात करें, दूसरी अगर हम बात करें तो हमारे पास में नाम आता है, हमारे पास में नाम आता है अग्र मस्तिष्क का ही दूसरा भाग, अग्र मस्तिष्क का ही दूसरा भाग जिसका कि नाम होता है बेटा थैलेमस। क्या नाम हुआ है हमारे पास में, थैलेमस। किसका भाग है ये, तो बोले ये अग्र मस्तिष्क का ही है, नाम है उसका क्या, थैलेमस नाम हुआ है। ठीक है बेटा। तो थैलेमस हमारे पास में किसका, बोले अग्र मस्तिष्क का ही हिस्सा हुआ। इसी के बाद में, इसी के बाद में यहीं पर एक और छोटा सा, एक और छोटा सा हिस्सा होता है जिसे कि हम नाम दे देते हैं क्या, बोले हम नाम दे देते हैं हाइपोथैलेमस। क्या नाम दे देते हैं उसका, हाइपोथैलेमस नाम दिया जाता है। ठीक है बेटा। तो यहां पर बोले तीसरा हिस्सा हमारे पास में आया है, तीसरा हिस्सा हमारे पास में आया है किसका, बोले हाइपोथैलेमस नाम हुआ है। क्या नाम हुआ, हाइपोथैलेमस नाम हुआ। और हाइपोथैलेमस की अगर हम बात करें, हाइपोथैलेमस की अगर हम बात करें तो हाइपोथैलेमस बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। हाइपोथैलेमस की अगर हम बात करें तो ये बहुत ही ज़्यादा क्या है बेटा, महत्वपूर्ण है। क्यों है महत्वपूर्ण, इसके पीछे रीजन ये है कि जो हाइपोथैलेमस होता है, किसकी बात कर रहे हैं, हाइपोथैलेमस। बोले हाइपोथैलेमस का काम होता है हमारे शरीर में तापमान का नियंत्रण करना। हमारे शरीर में किसका नियंत्रण करना, तापमान का। तो हाइपोथैलेमस के कामों में जो सबसे महत्वपूर्ण काम आपके पास में आया है वो आया है क्या, बोले तापमान नियंत्रण करना। ठीक है, तापमान नियंत्रण का मतलब क्या, बोले हमने कहा कि भैया ठंड के समय में वातावरण बहुत ज्यादा ठंडा हो जाता है, ठंड के समय में वातावरण बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है, लेकिन हमारे शरीर के अंदर से, हमारे शरीर के अंदर से ऊर्जा, हीट क्या होती है, बनती है। हीट क्या होती है, बनती है। क्यों? हमारा शरीर हमारे तापमान को मेंटेन करके रखता है और शरीर के तापमान को मेंटेन करने का काम किसके हाथ में है? इस हाइपोथैलेमस के हाथ में है। इसके हाथ में, हाइपोथैलेमस के हाथ में। दूसरी अगर हम बात करें, दूसरी अगर हम बात करें तो भाई आपको जब भी भूख लग रही है, आपको जब भी क्या लग रही है, बोले भूख लग रही है, या फिर आपको क्या लग रही है, प्यास लग रही है। भूख और प्यास का जो नियंत्रण है, भूख और प्यास का जो नियंत्रण है, ये भी किसके द्वारा किया जाता है? हाइपोथैलेमस के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाएगा? हाइपोथैलेमस। तो तापमान का नियंत्रण और भूख और प्यास का नियंत्रण ये हाइपोथैलेमस के काम हो गए। और प्रमस्तिष्क के हमने तीन अलग अलग स्पेशल पॉइंट उसके हमने डिस्कस किए। ठीक है बेटा। तो अग्र मस्तिष्क के बारे में आपसे पूछा जा सकता है कि मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा सबसे बड़ा है। हम बोल सकते हैं प्रमस्तिष्क सबसे बड़ा है, या फिर उसी को हमने बोला है क्या, उसी में कौन आता है, उसी में कौन आया, हमारा अग्र मस्तिष्क को हमने बोल दिया ये सबसे बड़ा हिस्सा हो गया। ठीक है बेटा। अब यहीं पर दूसरी अगर हम बात करें, बोले मस्तिष्क का जो दूसरा हिस्सा होता है, मस्तिष्क का जो दूसरा हिस्सा होता है जिसे कि हम नाम दे रहे हैं किसका, बोले मध्य मस्तिष्क का नाम दे रहे हैं। क्या नाम दे रहे हैं हम, बोले मध्य मस्तिष्क का नाम दिया हमने। ठीक है, तो यहीं पर हमारे पास में बोले नाम आया है किसका, मध्य मस्तिष्क का। और मध्य मस्तिष्क की अगर हम बात करें, मध्य मस्तिष्क की बात करें तो इसका हिस्सा ये बहुत ही छोटा से हिस्से में पाया जाता है। कौन? मध्य मस्तिष्क। बहुत ही छोटे से हिस्से में पाया जाता है कौन? मध्य मस्तिष्क। और इसी के बाद में, मध्य मस्तिष्क के बाद में जो मस्तिष्क का सबसे सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण हिस्सा शुरू होता है उसका नाम है पश्च मस्तिष्क। क्या नाम है? पश्च मस्तिष्क। और पश्च मस्तिष्क में जो पहला हिस्सा है इसे हम नाम दे देते हैं, पश्च मस्तिष्क का जो पहला हिस्सा है इसका हमने नाम रखा है क्या, बोले इसे हम नाम दे रहे हैं अनुमस्तिष्क। क्या नाम दिया बेटा? अनुमस्तिष्क। इसका हमने क्या किया है, नाम दिया है अनुमस्तिष्क। या फिर इसी को, इसी अनुमस्तिष्क को हम इंग्लिश में बोल देते हैं क्या, सेरेबेलम बोला जाता है। इसका नाम हुआ है क्या, सेरेबेलम इसका नाम हुआ है। अब इसके काम की अगर बात करें, सेरेबेलम या फिर जो अनुमस्तिष्क है, अनुमस्तिष्क की अगर हम बात करें ये क्या काम करता है, तो अनुमस्तिष्क का काम होता है शरीर का, शरीर का नियंत्रण बनाना, शरीर की स्थिति, शरीर की हमने कहा क्या बोले स्थिति, या फिर हमने कहा क्या बोले संतुलन, स्थिति, या फिर हम बात कर रहे हैं किसका, संतुलन का, ये क्या करेगा, नियंत्रण करेगा। अब जैसे मैंने कहा आपको बोल दिया जाए कि भैया आपको एक पैर के ऊपर खड़े होना है, आपको क्या करना है, एक पैर के ऊपर खड़े होना है, ठीक है, एक ही पैर पे खड़े रहना है, मतलब आपके दिमाग के अंदर, आपके मस्तिष्क के अंदर एक पर पैर पर खड़े रहने के लिए क्षमता है, एक पैर पर संतुलन बनाने की क्षमता है, वो किसकी वजह से है, ये अनुमस्तिष्क की वजह से है, सेरेबेलम की वजह से है। ठीक है, दूसरी अगर हम बात करें, आप जब साइकिल चलाना सीख जाते हो, कोई व्यक्ति अगर साइकिल चलाना सीख गया, सीखने के बाद में उसे ये ध्यान रखने की जरूरत नहीं है कि भाई पेडल मारना है या फिर किस तरह की पोजीशन में बैठना है या फिर हैंडल कैसे रखना है, उसे कुछ भी याद रखने की जरूरत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि एक बार हम वो चीज को सीख गए तो उसके जो अनुमस्तिष्क है उसमें वो पावर, वो क्षमता, वो मेमोरी क्या हो गई है, फिट हो गई है। और ये अनुमस्तिष्क अब ऑटोमेटिकली उसका क्या करेगा, नियंत्रण करेगा। तो व्यक्ति अब चाहे तो दोनों हाथ भी छोड़ दे तो भी क्या कर लेता है, बैलेंस बना लेता है। ठीक है, साइकिल चला रहा है वो हाई हेलो भी कर देगा बाजू में तो भी वो गिरेगा नहीं। क्यों? उसका अनुमस्तिष्क क्या हो गया है, बोले अनुमस्तिष्क ने पूरा प्रशिक्षण ले लिया है, सीख गया है और वो अपने आप ही उसके ऊपर क्या कर रहा है, नियंत्रण रख रहा है। ठीक है, तो शरीर की स्थिति संतुलन का नियंत्रण कौन करता है बेटा, अनुमस्तिष्क करता है। ठीक है, अब आगे अगर हम बात करें, इसी में एक और हमारे पास में नाम आया है अग्र मस्तिष्क के बाद में, बोले एक नाम आया हमारे पास में, नाम रख रहे हैं हम क्या, बोले पोन्स। क्या नाम रखा है हमने, पोन्स नाम रखा है। अब पोन्स की अगर हम बात कर रहे हैं, पोन्स के साथ में कंडीशन ये है कि पोन्स के अंदर कुछ श्वसन का नियंत्रण होता है। क्या होता है, श्वसन नियंत्रण केंद्र की तरह ये काम करता है पोन्स। इसके अलावा इसका कोई महत्वपूर्ण काम अभी ध्यान रखने के लिए नहीं है। लेकिन हम यहीं पर इसके जो तीसरा हिस्सा होता है उसकी अगर अपन बात करें तो जो तीसरा हिस्सा है महत्वपूर्ण माना जाता है। क्यों? बोले इसी तीसरे हिस्से का नाम होता है क्या, मेडुला, मेडुला ऑब्लांगेटा नाम होता है। क्या नाम हुआ बेटा, मेडुला ऑब्लांगेटा नाम हुआ, मेडुला ऑब्लांगेटा। अभी थोड़ी देर पहले मैंने कहा था कि दो तरह की प्रक्रिया होती है, एक होती है ऐच्छिक और एक होती है अनैच्छिक। और ऐच्छिक की अगर बात करें तो वो नियंत्रण में आती है किसके, प्रमस्तिष्क के नियंत्रण में आती है। लेकिन अनैच्छिक की हम बात करें तो अनैच्छिक का नियंत्रण कौन करेगा, मेडुला ऑब्लांगेटा करेगा। अनैच्छिक का नियंत्रण कौन करेगा, मेडुला ऑब्लांगेटा करेगा। अनैच्छिक प्रक्रियाओं का नियंत्रण क्या करेगा, अनैच्छिक प्रक्रियाओं का नियंत्रण किसके हाथ में होता है, तो बोले मेडुला ऑब्लांगेटा के हाथ में होता है। ठीक है मेरे भाई, तो ये बहुत ही ज्यादा जरूरी है, मेडुला ऑब्लांगेटा की बात ध्यान रखना। अनैच्छिक प्रक्रियाओं का क्या करता है, नियंत्रण। अनैच्छिक प्रक्रियाएं कौन कौन सी हो सकती है, जैसे मैं कहूं कि भाई आपको कोई भी अच्छा सा फूड देख करके मुंह में क्या आ जाता है, लार आ जाता है, सलाइवा आ जाता है। वो सलाइवा आपकी इच्छा के हिसाब से नहीं आएगा। आपने कुछ टेस्टी चीज देख ली है तो भाई सलाइवा आएगा ही आएगा, मतलब वो कौन सी प्रक्रिया हो गई है, अनैच्छिक प्रक्रिया हो गई। ठीक है, दूसरा मैं कहूं कि भाई आपके हृदय की गति, आपके हृदय की गति किसी को देख करके क्या हो गई, बोले बढ़ गई। हृदय की गति किसी को देख करके क्या हो गई, बढ़ गई, या फिर हृदय की गति क्या हो गई, कम हो गई, हृदय धड़कन कम हो गई। तो वो हृदय धड़कन की स्पीड बढ़ना या फिर कम होना ये हमारे नियंत्रण में नहीं है। जो हमारे नियंत्रण में नहीं वो किसके नियंत्रण में आएगा, मेडुला ऑब्लांगेटा के नियंत्रण में आएगा। किसके नियंत्रण में, मेडुला ऑब्लांगेटा। अब बात तो ये आती है कि भाई मेडुला ऑब्लांगेटा तो हमारे ही शरीर का भाग है, मतलब हमारे ही नियंत्रण में नहीं। हमारे नियंत्रण का मतलब ये जो हमारी इच्छा से ना हो वो किसकी इच्छा से होगा? मेडुला ऑब्लांगेटा की इच्छा से होगा। ठीक है, जैसे कि लार आना या फिर हृदय गति, या फिर मैंने कहा भाई बहुत ज्यादा कुछ खा लिया है तो क्या हुआ, बोले वॉमिटिंग होने लगी, बमन होने लगा, उल्टी होने लगी, तो ये भी हमारे नियंत्रण में नहीं है। किसके नियंत्रण में होगा? मेडुला ऑब्लांगेटा के नियंत्रण में होगा। ठीक है बेटा, तो ये कहानी ध्यान रखना कि ये तीनों की तीनों, और इसके अलावा भी हमारे शरीर में जो भी प्रक्रिया हमारे नियंत्रण में नहीं है वो किसके नियंत्रण में होगी? मेडुला ऑब्लांगेटा के नियंत्रण में। और उन प्रक्रियाओं को हम नाम दे देते हैं क्या? बोले अनैच्छिक प्रक्रिया नाम दे देते हैं। क्या नाम देते हैं? अनैच्छिक प्रक्रिया या फिर अनैच्छिक क्रिया नाम दिया जाता है। ठीक है, इतनी कहानी समझ में आ रही है। चलो भाई, तो यहां पर हमने पढ़ा, बोले मस्तिष्क के तीन अलग अलग हिस्से होते हैं। मस्तिष्क के बेटा तीन अलग अलग हिस्से होते हैं। एक तो हमने पढ़ा था क्या? अग्र मस्तिष्क, दूसरा हमने पढ़ा क्या? बोले पश्चिम मस्तिष्क, तीसरा हमने पढ़ा क्या? मध्य मस्तिष्क के बारे में पढ़ा। ठीक है, और इनके अलग अलग भागों के बारे में भी हमने क्या कर लिया है? बोले पढ़ा है। इनके अलग अलग भागों के बारे में भी हमने क्या किया है? बोले पढ़ा है। और सारी महत्वपूर्ण चीजों को हमने क्या किया है? बोले देखा है। ठीक है, यहां से एक नहीं, मस्तिष्क से जितने भी क्वेश्चन आईएमपी बनेंगे वो सब यहीं से बनेंगे, ये ध्यान रखना। इसलिए ये सारी बातें समझना बहुत ही ज्यादा क्या है, जरूरी है। ठीक है, कहानी इतनी समझ में आ गई। तो अगर हम आगे बढ़े यहाँ से, हमारा जो सवाल है उसके ऊपर हम जाएं तो सवाल में पूछा है कि मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है। अरे भाई ये कोई ज्यादा मुश्किल आपके लिए नहीं है, बताओ इसमें से कौन सा सबसे बड़ा भाग होता है। तो हमने तीन हिस्से पढ़े हैं और तीन में अग्र मस्तिष्क ही सबसे ज्यादा क्या होता है, बड़ा होता है। ठीक है बेटा, तो यहां पर ये एक प्रश्न हमारा कंप्लीट हुआ, लेकिन इसी से हमारे पास में अति लघुत्तरीय प्रश्न बन रहा है। पूछा जाएगा कि मस्तिष्क के कितने भाग होते हैं और अनैच्छिक प्रक्रियाओं का नियंत्रण किस भाग में होता है। तो आपको पता है मस्तिष्क के तीन भाग होते हैं, अग्र, मध्य और पश्च। और अनैच्छिक क्रिया जैसे हृदय गति, लार आना या फिर वमन होना, ये सारा किसके कंट्रोल में होता है? पश्च मस्तिष्क के मेडुला ऑब्लांगेटा के कंट्रोल में होता है। वही सारी चीजें लिखी हुई है, याद करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है बेटा, चलो आगे अगर हम बढ़े, अगला अगर हमारा सवाल देखें, या फिर सवाल से पहले हमारे पास में ये डायग्राम आया है जो कि आप लोगों की बुक में भी है, वही सारा चित्र है जो हमने पढ़ा है। सबसे पहला हमारे पास में आया है क्या? प्रमस्तिष्क है। ठीक है, दूसरा हमारे पास में है क्या? हाइपोथैलेमस, और यहीं पर होता है हमारे पास में क्या? थैलेमस होता है। इन्हीं से मिलकर के हमारे पास में बना हुआ होता है क्या? अग्र मस्तिष्क बना हुआ होता है बेटा। ठीक है, अग्र मस्तिष्क बना हुआ होता है। ठीक है, और यहीं पर अगर हम बात करें तो आता है किसका? बोले मध्य मस्तिष्क आता है। और पश्चिम मस्तिष्क में हमारे पास में तीन अलग अलग हिस्से हुए, एक तो हुआ पोन्स, दूसरा हुआ मेडुला, और तीसरा हो गया हमारे पास में क्या? अनुमस्तिष्क हो गया। ठीक है बेटा, इतनी कहानी समझ में आ रही है। चलो एक और जरूरी बात मैं बता दूं, आपने नाम सुना होगा मेरु रज्जु।
आपने नाम सुना होगा मेरुरज्जु स्पाइनल कॉर्ड। स्पाइनल कॉर्ड क्या होता है? तो गुरुजी ये जो पूरा हिस्सा है ये हमारा ब्रेन में आता है और यहां से ये जो पूरा रीढ़ की हड्डी चालू होती है इसी के अंदर बोले होता है हमारा मेरुरज्जु स्पाइनल कॉर्ड होता है। और वो स्पाइनल कॉर्ड मस्तिष्क के मस्तिष्क के मेडुला से बना हुआ होता है। किससे बना हुआ होता है बेटा? मेडुला से बना हुआ होता है। तो ये बात को बहुत ही विशेष तौर पर ध्यान रखना कि ये जो हिस्सा है ये मेडुला का हिस्सा है। यही मेडुला का हिस्सा जब आगे बढ़ता है वर्टिब्रल कॉलम में या फिर या फिर हम कहें रीढ़ की हड्डी के अंदर जब जाता है तो वो किस नाम से जाना जाता है? मेरुरज्जु के नाम से। आपसे पूछा जा सकता है मेरुरज्जु किससे बना हुआ होता है, तो ये मेडुला ऑब्लांगेटा से बना होता है। किससे? मेडुला ऑब्लांगेटा से बना होता है। कौन? मेरुरज्जु। ठीक है भाई, इतनी कहानी समझ में आ रही है। चलो अब यहीं पर अगर हम आगे बढ़ें आगे बढ़ें तो हमारे पास में हमारे पास में बात ये आई कि भाई बहुत कुछ स्पेशल सा लिख करके दिया है गुरुजी ने, वही सारी चीजें जो हमने पढ़ी हैं। अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्चिम मस्तिष्क, ये तीन अलग अलग हिस्से हैं। मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है सेरेब्रम की बात करें, प्रमस्तिष्क की बात करें, मुख्य सोचने वाला भाग होता है, ये ध्यान रखना। जो भी आप थिंकिंग की पावर है, जो भी मेमोरी की पावर है, वो सेरेब्रम में है। ऐच्छिक गति का नियंत्रण कर रहा है और विभिन्न ग्राही से संवेदी आवेग प्राप्त करने के लिए क्या होते हैं, क्षेत्र होते हैं। ठीक है, जैसे कि मैंने बताया था कि ग्राही से जो भी चीजें पहुंच रही है वो कहां पहुंच रही है, सेरेब्रम में। ठीक है, इसके पास में स्वाद के क्षेत्र होते हैं, या फिर हम कहें भाई विजन के देखने से संबंधित क्षेत्र किसके पास में होते हैं, सेरेब्रम के पास में। दूसरा हिस्सा हमारे पास में हुआ है क्या, थैलेमस, और तीसरा हुआ हाइपोथैलेमस। ये तापमान एवं भूख प्यास का क्या करता है, नियंत्रण करता है। तापमान और भूख प्यास का क्या करता है, नियंत्रण करता है। मध्य मस्तिष्क ये हाइपोथैलेमस और पश्चिम मस्तिष्क के बीच वाला हिस्सा होता है। काम में ज्यादा कुछ याद इसका नहीं है हमारे लिए रखने के लिए। पश्चिम मस्तिष्क की बात करें तो इस, इसका हिस्सा हमारे पास में आया है क्या, अनुमस्तिष्क आया है, इसी को हम सेरेबेलम कहते हैं। और इसके अंदर शरीर की स्थिति तथा संतुलन के लिए क्या होता है, ये आवश्यक होता है। ठीक है बेटा, नेक्स्ट इसका जो हिस्सा था इसका नाम रखा हमने क्या, पोन्स। और तीसरा है मेडुला ऑब्लांगेटा। इसका काम है अनैच्छिक क्रियाओं का क्या करना, नियंत्रण करना। और अनैच्छिक क्रियाओं को याद रखने की जरूरत नहीं है, वो सारी प्रक्रिया जो हमारे नियंत्रण में नहीं है वो किसके नियंत्रण में होगी, मेडुला ऑब्लांगेटा के नियंत्रण में होगी। यहीं पर मैं अगर एक छोटी सी बात बताऊं आप लोगों को, आपने देखा होगा कि कोई व्यक्ति कोई व्यक्ति यदि उसने अल्कोहल ड्रिंक ले लिया अगर है तो वो अपने शरीर को ऐसे लड़खड़ाने लगता है, झूमने लगता है। तो वो झूमने का रीजन क्या है, बोले अल्कोहल का जो असर होता है वो किसके ऊपर होता है, अनुमस्तिष्क के ऊपर। किसके ऊपर, अनुमस्तिष्क। अनुमस्तिष्क का काम है स्थिति और संतुलन के लिए आवश्यक है। सीधे रख, खड़े रहना है आपको, कौन जरूरी है, अनुमस्तिष्क जरूरी है। ठीक है, अब वो अल्कोहल का असर हुआ, अनुमस्तिष्क थोड़ा सा बोले काम में क्या हुआ, अनबैलेंस, तो व्यक्ति क्या होने लगेगा, झूमने लगेगा। ठीक है बेटा, चलो अब आगे की बात अगर हम करें, आगे हमारे पास में सवाल आया है मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर की स्थिति तथा संतुलन का अनुरक्षण करता है। भाई मुश्किल सवाल है क्या, आप खुद भी इसका आंसर बता सकते हो कौन सा भाग करता है। तो हमारे पास में नाम आया है क्या, अनुमस्तिष्क ही मस्तिष्क का वो हिस्सा है जो कि शरीर की स्थिति का तथा संतुलन को बनाए रखने में क्या करता है, मदद करता है। ठीक है बेटा, चलो आगे की अगर हम बात करें, सवाल है हमारे पास में शरीर का तापक्रम कहाँ नियंत्रित होता है। भैया टेम्परेचर का रेगुलेशन कौन करता है, कौन करता है, हाइपोथैलेमस करता है। आंसर आएगा हमारे पास में डी वाला, हाइपोथैलेमस। बहुत ही जरूरी सवाल ये हमारे पास में। ठीक है बेटा, चलो आगे की बात करें, मनुष्य के सूंघने की क्षमता को नियंत्रित करता है। मनुष्य में सूंघने की क्षमता को नियंत्रित करता है। मैंने अभी मस्तिष्क के अंदर पढ़ाया कि हमारे शरीर में संवेदी अंग होते हैं, संवेदी अंग के पास में ग्राही होते हैं, और ग्राही उन मैसेज को, एटमॉस्फेयर वातावरण के मैसेज को कहाँ भेजता है, मस्तिष्क। मस्तिष्क के कौन से हिस्से में, कौन से हिस्से में, प्रमस्तिष्क के पास में भेजता है, सेरेब्रम में भेजता है। ठीक है, लेकिन सेरेब्रम में कुछ अलग-अलग जगहें डिसाइडेड हैं। सेरेब्रम में कुछ अलग-अलग जगह क्या है, डिसाइडेड है, उन जगहों का कुछ अलग-अलग काम। जैसे कि एक होता है हमारे पास में घ्राणेंद्रिय पाली, घ्राणेंद्रिय पाली या फिर इसी को हम बोलते हैं क्या, ऑलफैक्ट्री लोब बोलते हैं। क्या बोलेंगे बेटा, ऑलफैक्ट्री लोब बोलते हैं। अब ध्यान रखना, ये बायोलॉजी कहीं पर भी पढ़ो, जहां पर भी ऑलफैक्ट्री नाम आ जाए, ऑलफैक्ट्री का मतलब होता है ये गंध से संबंधित है। किससे संबंधित है, गंध से, फ्रेगनेंस से संबंधित अगर है तो उसे हम नाम दे देते हैं क्या, ऑलफैक्ट्री बोल देते हैं। तो मस्तिष्क के अंदर ऑलफैक्ट्री लोब होता है जो कि किससे संबंधित है, बोले गंध से संबंधित है, या फिर हमने कहा ये सूंघने से संबंधित होता है। ठीक है बेटा, इतनी कहानी समझ में आ रही है। सूंघने से ये क्या होता है, बोले ये संबंधित होता है। ठीक है, अब यहीं पर एक और नाम आया है आपके पास में, क्या नाम आया है, क्या नाम आया है, तो बोले हमारे पास में ऑप्टिक पाली। क्या नाम आया, ऑप्टिक पाली, या फिर इसी को मैं नाम देता हूं क्या, बोले ऑप्टिक लोब। अब ये चीज भी ध्यान रखना कि ऑप्टिक जहां पर भी आ जाएगा, ऑप्टिक जहां पर भी आ जाएगा वो किस चीज से संबंधित होगा, तो देखने से संबंधित होगा। किससे, देखने से संबंधित होगा। कौन, ऑप्टिक लोब संबंधित होता। ठीक है बेटा, इतनी कहानी क्लियर हो रही है। तो सवाल है हमारे पास में, मनुष्य में सूंघने की क्षमता का नियंत्रण कौन करता है, तो हमारा जो प्रमस्तिष्क है उसी के अंदर एक छोटा सा हिस्सा होता है, नाम होता है ऑल्फैक्टरी लोब, वही क्या करता है, सूंघने की क्षमता को नियंत्रित करता है। लेकिन यहीं पे सवाल थोड़ा सा चेंज हो जाए, सूंघने की जगह मैंने लिख दिया देखने को नियंत्रित करता है, तो आपके पास में आंसर आएगा क्या, ऑप्टिक लोब आ जाएगा। क्या आ जाएगा, ऑप्टिक लोब आ जाएगा। ठीक है, चलो भाई आगे अगर हम बढ़े, आगे के सवाल में अगर हम बढ़े, सूचनाओं और चेतना का भंडारण किसके अंदर होता है, तो हमारी बॉडी के अंदर, हमारी बॉडी के अंदर जैसे कंप्यूटर में हार्ड डिस्क है, सारा डाटा स्टोर करता है, वैसे ही हमारे अंदर जो हमारी हार्ड डिस्क है वो क्या है, हमारा मस्तिष्क है। ये सारी सूचनाओं का, सारी इंफॉर्मेशन का, सारी मेमोरीज का क्या है, बोले एक पावर हाउस, बोले क्या, बोले ये स्टोर हाउस होता है। क्या होता है, स्टोर हाउस। तो हमारे पास में आएगा क्या, मस्तिष्क इसका जवाब आएगा। चलो भाई आगे की ओर अगर हम बढ़े, आया है हमारे पास में मस्तिष्क उत्तरदायी है, मस्तिष्क का क्या काम होता है? बहुत ही बच्चों वाला सवाल। पहला बोला है उसने क्या बोले, सोचने का कार्य करता है। सीधी सी बात है भाई, मस्तिष्क सोचने का कार्य करता है। कौन सा हिस्सा, कौन सा हिस्सा? प्रमस्तिष्क सोचने का कार्य करता है। ठीक है, आगे की बात करें, शरीर का संतुलन भी बनाता है। क्या करता है? शरीर का संतुलन भी बनाता है। कौन सा हिस्सा? सोचने का कार्य मैंने बोल दिया किसके अंदर आया, बोले प्र मस्तिष्क के अंदर आ गया बेटा। ठीक है, दूसरा शरीर का संतुलन भी बना रहा है, किसके अंदर आ गया, बोले ये पश्च के अंदर आ गया, पश्च के अंदर आ गया, या फिर हमने बोल दिया किसके अंदर आया, ये अनुमस्तिष्क का हो गया ये काम। ठीक है, अब आगे की अगर हम बात करें, आगे की अगर हम बात करें, बोला है उसने हृदय स्पंदन, हृदय धड़कन को नियंत्रण भी कर रहा है। बोले मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा, बोले मेडुला वाला इस प्रक्रिया को क्या करता है, नियंत्रण में करता है। मतलब ये तीनों की तीनों काम किसके द्वारा किए जा रहे हैं, मस्तिष्क के द्वारा। तो आंसर आ जाएगा हमारे पास में क्या, उपरोक्त सभी आंसर आएगा। ठीक है बेटा, चलो आगे की ओर बढ़े। सवाल है हमारे पास में, निम्न में से कौन संवेदी अंगों से सूचनाओं को मेरुरज्जु, मेरुरज्जु की तरफ लेकर के जाता है। ठीक है, अब इसे समझना बहुत जरूरी है, तो कहानियां जरा ध्यान से सुनते हुए जाओ, कहानियां जरा ध्यान से सुनते हुए जाओ। हुआ क्या, होता क्या है बेटा कि हमारे शरीर के अंदर, हमारे शरीर के अंदर क्या होते हैं, बोले शरीर के अंदर होते हैं संवेदी अंग। क्या होते हैं? संवेदी अंग होते हैं। अब संवेदी अंग अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया, आपकी जो त्वचा है वो क्या है, संवेदी अंग है। आपकी जो जिह्वा है वो भी क्या है, संवेदी अंग है। क्यों है संवेदी अंग? क्योंकि इनके अंदर क्या पाए जाते हैं, ग्राही पाए जाते हैं। इनके अंदर क्या होते हैं, ग्राही, या फिर इन्हीं को हम नाम दे रहे हैं क्या, रिसेप्टर नाम दे रहे हैं। ठीक है बेटा, तो ग्राही या फिर क्या नाम हुआ, रिसेप्टर। ये किसके अंदर है, संवेदी अंग के अंदर है। ठीक है, अब जैसे आपकी त्वचा के ऊपर कुछ अगर गर्म लगा है तो त्वचा के जो ग्राही है उन्होंने क्या किया, उस इंफॉर्मेशन को कैच किया और उस इंफॉर्मेशन को ये किसके पास में भेजता है, मेरु रज्जु के पास में भेजता है। किसके पास भेजेगा, मेरु रज्जु के पास में भेज रहा है। ठीक है, मेरु रज्जु के पास क्यों भेजा, बोले जब भी हमारे अंदर, हमारे अंदर कोई उद्दीपन मिलता है, जब भी हमारे शरीर को कोई उद्दीपन मिलता है तो हमारा मेरुरज्जु उसके ऊपर क्या लेता है, एक्शन लेता है। हमारा मेरुरज्जु उसके ऊपर क्या लेता है, एक्शन। जैसे आप किचन में काम कर रहे हो, अचानक से कोई गर्म चीज पे आपका हाथ लगा तो आपका हाथ अचानक से क्या हो जाएगा, पीछे के साइड में आएगा। आपका हाथ अचानक से क्या हुआ, पीछे के साइड में आया। क्यों आया, क्यों आया, बोले हुआ क्या कि त्वचा के अंदर थे ग्राही, उन ग्राही ने उन ग्राही ने तापमान का जो पूरा सिग्नल था उसको कैच किया और भेज दिया किसके पास, मेरु रज्जु के पास। किसके पास, मेरु रज्जु। मेरु रज्जु क्या करता है कि जो भी सिग्नल है उसको एनालाइज करेगा, उसको एनालाइज करेगा, सोचेगा, समझेगा और उस हिसाब से वो क्या करता है, जवाब भेजता है। उस हिसाब से वो क्या करेगा, जवाब भेजने का काम करेगा। तो हुआ क्या सबसे पहले कि भाई संवेदी अंग के पास में है ग्राही, इन ग्राहियों ने, इन ग्राही ने क्या किया, बोले मैसेज को सिग्नल को बोले भेजा है किसके पास में, किसके पास? बोले मेरु रज्जु के पास में भेजा है। किसके पास भेजा बेटा? मेरु रज्जु के पास में भेजा। अब मेरु रज्जु के पास में जब ये सिग्नल को भेज रहे हैं, किसके पास भेज रहे हैं? मेरु रज्जु के पास में। ये किसको भेज रहे हैं? सिग्नल को भेज रहे हैं। तो सिग्नल को भेजने के लिए किसी न किसी चीज की जरूरत तो लगेगी। क्यों? बोले यहां पर गर्म टच हुआ है, गर्म कोई चीज लगी है, तो यहां से पूरा मैसेज कहां जाना चाहिए? मेरु रज्जु तक जाना चाहिए। तो मेरु रज्जु तक मैसेज को लेकर के जाने का काम किसके द्वारा किया जाता है? बोले तंत्रिका के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? तंत्रिका के द्वारा किया जाता है। और जो तंत्रिका, जो तंत्रिका मैसेज को संवेदी अंग से, संवेदी अंग से कहां ले जाए? मेरुरज्जु तक ले जाए, मेरुरज्जु तक ले जाए, उसे हम नाम दे देते हैं क्या? बोले उसका नाम हो जाता है संवेदी तंत्रिका नाम हुआ। क्या नाम हुआ बेटा? संवेदी तंत्रिका उसका नाम हुआ। ये मैसेज को क्या कर रही है, कहां ले जा रही है? बोले ये मेरुरज्जु की तरफ लेकर के जा रही है। अब मेरुरज्जु क्या करेगा? बोले मेरुरज्जु को पता चला कि भाई कुछ गर्म चीज लगी है, तो मेरुरज्जु के पास में सिग्नल गया। अब मेरुरज्जु क्या बोलेगा? भाई हाथ को हटाओ, हाथ को हटाओ, क्योंकि हाथ नहीं हटाएंगे तो बोले हाथ जल जाएगा। ठीक है, तो हाथ को हटाने का काम किसके पास में होता है? तो बोले हमारी मांसपेशियों के पास में होता है। किसके पास में होती है? मांसपेशियों के पास में हाथ को हटाने का काम है भाई। तो मेरुरज्जु क्या करेगा कि भाई संवेदी अंग से या फिर ग्राही से संवेदी तंत्रिका ने मैसेज लेकर के आया मेरुरज्जु के पास, बोल दिया कि भाई कुछ गर्म लगा है। अब मेरुरज्जु जैसे ही पता चला कि हाथ में कुछ गर्म लगा है, मेरुरज्जु मैसेज भेज देगा किसके पास में? मांसपेशियों के पास में। क्या बोलेगा? बोलेगा कि भैया हाथ को क्या कर लो, हटा लो, हाथ को क्या कर लो, हटा लो। तो ये मैसेज भेजा किसके पास? मांसपेशियों के पास। किसने भेजा है? मेरुरज्जु ने भेजा। ठीक है बेटा, अब मेरुरज्जु ने जब मैसेज भेज दिया मांसपेशियों के पास में, तो हाथ की जो मांसपेशियां हैं वो हाथ को क्या कर लेगी, पीछे के साइड में खींच लेगी। लेकिन मेरुरज्जु मांसपेशियों के पास में जो मैसेज भेज रहा है उसके लिए भी किसकी जरूरत पड़ती है? तंत्रिका की जरूरत पड़ती है। किसकी जरूरत पड़ेगी? तंत्रिका की। और जो तंत्रिका मेरुरज्जु से मांसपेशियों तक सिग्नल लेकर के जाए उसे हम नाम दे रहे हैं क्या? बोले प्रेरक तंत्रिका नाम दे रहे हैं। क्या नाम हो गया? प्रेरक तंत्रिका उसका नाम हो गया। ठीक है, इतनी कहानी समझ में आ रही। तो ये हुआ संवेदी तंत्रिका, इधर हुआ हमारे पास में क्या? बोले प्रेरक तंत्रिका हुआ। जैसे ही प्रेरक तंत्रिका मेरुरज्जु से मांसपेशियों तक मैसेज लेकर के जाएगी, हमारा हाथ क्या हो जाएगा? बोले पीछे के साइड में हट जाएगा। अब इस पूरी प्रक्रिया को, इस पूरी प्रक्रिया को हम नाम दे देते हैं क्या? बोले इस प्रक्रिया का नाम हुआ है बेटा प्रतिवर्ती क्रिया। इस पूरी क्रिया का नाम रखा है हमने क्या? बोले इसका नाम हुआ प्रतिवर्ती क्रिया। प्रतिवर्ती क्रिया क्या? बोले ऐसी क्रियाएं, ऐसी क्रियाएं जो कि अचानक मिले ऐसी क्रियाएं जो कि अचानक मिले किसी उद्दीपन के कारण होती है। अचानक से कोई चीज, अगर कोई सिग्नल मिल गया और उसके कारण जो प्रक्रिया हो रही है उसे हम नाम दे रहे हैं क्या, प्रतिवर्ती क्रिया नाम दे रहे हैं। ठीक है, ये बिना सोचे समझे होती है। जैसे आपको कुछ टच हुआ तो पॉइंट सेकेंड्स के अंदर आपका हाथ क्या हो जाएगा, बैक साइड में आ जाएगा। क्यों? बोले इसमें सोचने समझने की कोई जरूरत नहीं पड़ी। मेरुरज्जु, मेरुरज्जु डायरेक्ट क्या लेता है, बोले एक्शन लेता है। ठीक है, इतनी कहानी समझ में आ रही है। चलो भाई, तो हम बात कर रहे हैं कि भाई संवेदी अंग ने इंफॉर्मेशन को भेजा कहां, मेरुरज्जु तक। किसकी सहायता से भेजा, संवेदी तंत्रिका की सहायता से भेजा है। ठीक है बेटा, अब अगर इस पूरी प्रतिवर्ती क्रिया के अंदर आपसे पूछा जाए कि प्रतिवर्ती क्रिया का नियंत्रण कौन करता है, प्रतिवर्ती क्रिया का नियंत्रण कौन करता है, तो हमारा मेरुरज्जु करता है। कौन करेगा, मेरुरज्जु। प्रतिवर्ती क्रिया में मस्तिष्क कंट्रोल नहीं करता। लेकिन मैं यहां पर एक बात बता दूं कि ऐसा नहीं है कि ये जो प्रक्रिया है इसकी जानकारी मस्तिष्क को नहीं रहेगी। भाई मस्तिष्क को हर प्रक्रिया की खबर रहती है। होता क्या है बेटा कि जब ये सारा प्रक्रम चल रहा है, ये सारी की सारी प्रोसेस चल रही है, तो इस प्रोसेस की जानकारी किसके पास भेज दी जाती है, मस्तिष्क के पास भेज दी जाती है, भेजी जाती है। क्यों भेजी जाती है? बोले मस्तिष्क के पास इंफॉर्मेशन भेजने का सबसे बड़ा फायदा यह है कि भाई गर्म लगा किसी चीज से, हाथ बैक साइड में आ गया, मेरुरज्जु ने उस समय आपको बचा लिया, उस समय आपको बचा लिया, लेकिन उस इंफॉर्मेशन को भेज दिया किसके पास, मस्तिष्क के पास में, ताकि मस्तिष्क को यह पता रहे कि भाई उस तरह की चीज को हाथ लगाने से आपको क्या लग सकता है, गर्म लग सकता है, चटका लग सकता है। जैसे मैं कहूं, जैसे मैं कहूं कि भाई आप बाइक पे बैठे हो और बाइक में पीछे एक वो होता है साइलेंसर होता है, ठीक है, अब बाई चांस आप बैठे हुए, आप पांच साल के बच्चा अगर कोई है, उसको क्या हुआ, उस साइलेंसर से गर्म लग गया, ठीक है, गर्म लग गया, उसका पैर तुरंत हट जाएगा। क्यों हट जाएगा? ये प्रतिवर्ती क्रिया की वजह से हट जाएगा। लेकिन उस बच्चे के मस्तिष्क तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचा दी जाएगी कि भाई इस साइलेंसर से गर्म लगता है, ताकि भविष्य में वो बच्चा जब गाड़ी पे बैठे तो उसको पता चल जाए कि भैया इससे बच के हमें रहना है। ठीक है, तो प्रतिवर्ती क्रियाएं किसके नियंत्रण में है? मेरुरज्जु के नियंत्रण में। लेकिन इसकी इंफॉर्मेशन, जानकारी किस तक भेजी जाती है? मस्तिष्क तक भेजी जाती है, ताकि भविष्य में अगर कोई ऐसी परिस्थिति बने तो मस्तिष्क पहले ही बता दे कि भाई उस साइलेंसर से दूर रहना, नहीं तो गर्म लग सकता है। ठीक है बेटा, इतनी कहानी समझ में आ रही है। चलो तो हम इसी से संबंधित हमारे प्रश्न पे अगर आए कि संवेदी अंगों से सूचनाओं को मेरुरज्जु की तरफ कौन लेकर के जाता है, अभी मैंने बताया बेटा संवेदी अंग से सूचना को मेरुरज्जु तक कौन लेकर के जाएगी, संवेदी तंत्रिका। तो हमारे पास में इसका आंसर आ जाएगा क्या, संवेदी तंत्रिका, इसका आंसर आ जाएगा। यहीं पर आंसर, यहीं पर क्वेश्चन थोड़ा सा अगर मैं घुमा दूं, मैंने कहा मेरुरज्जु से सूचनाओं को कहा मांसपेशियों तक कौन लेकर के आता है, तो जवाब आपका बदल जाएगा, क्या हो जाएगा, प्रेरक तंत्रिका हो जाएगा। ठीक है बेटा, इतनी कहानी समझ में आ रही है। चलो यहां पर अगर हम देखें, एक छोटा सा सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि प्रतिवर्ती क्रिया में मस्तिष्क की क्या भूमिका होती है। ठीक है, ये यहीं पर हमने अभी समझा, वही सारी चीजें यहां पर लिखी हुई है। प्रतिवर्ती क्रिया मेरुरज्जु के द्वारा पूर्ण की जाती है, हाँ हमें पता है, परंतु प्रतिवर्ती क्रिया की सूचना मस्तिष्क तक मेरुरज्जु के द्वारा पहुंचाई जाती है। ठीक है, पहुंचाई जाती है ताकि मस्तिष्क उस प्रतिवर्ती क्रियाओं के माध्यम से हमें भविष्य में उसी तरह की हानिकारक परिस्थितियों के बारे में पहले से अवगत करा सके। ठीक है बेटा, इतनी कहानी समझ में आ रही। तो ये सवाल आपसे यहां पर प्रतिवर्ती क्रिया से संबंधित पूछा जा सकता है। ठीक है, अब मैं यहां पर एक बहुत अच्छी बात अगर मैं बताऊं, क्या हो अगर मान लो ये आपका हाथ है, त्वचा है, इसके अंदर संवेदी अंग है। त्वचा क्या है, संवेदी अंग। और मैंने कहा संवेदी अंग में क्या होते हैं, ग्राही होते हैं। अगर क्या हो आपके ग्राही ही काम करना बंद कर दें, ग्राही क्या हो जाए, काम करना बंद हो जाए। अगर बेटा ग्राही ने काम करना बंद कर दिया, ग्राही ने काम करना बंद कर दिया, जैसे मैंने कहा कि किसी व्यक्ति की त्वचा के अंदर जितने भी ग्राही थे उसने काम करना बंद कर दिया, तो उस व्यक्ति को आपने कुछ ऐसे पिन लाए और ला करके चुभो दी, ग्राही को पता नहीं, ग्राही तो काम नहीं कर रहा, तो ग्राही को कुछ पता ही नहीं चलेगा कि भैया कुछ चुभा है। ठीक है, अब ग्राही को कुछ पता नहीं चला तो वो मैसेज मेरुरज्जु तक जाएगा नहीं, मेरुरज्जु को पता ही नहीं चलेगा कि भाई कुछ चुभा है, तो वो हाथ को हटाएगा भी नहीं, वो हाथ को हटाएगा भी नहीं। तो ये ध्यान रखना कि अगर ग्राही काम नहीं कर रहे हैं तो वो संवेदी अंग काम ही नहीं करेगा। जैसे अगर कोई गर्म चीज टच हुई तो वो हाथ हटेगा ही नहीं, उस व्यक्ति को कोई फीलिंग ही नहीं आएगी कि कुछ गर्म लगा हुआ है, उसकी स्किन जलेगी लेकिन उसको उस चीज का, उस दर्द का फील नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि उसके ग्राही रिसेप्टर काम नहीं कर रहे हैं। ठीक है, तो यहां से एक सवाल अगर बने तो हम बात करें कि भाई सुनना जरा ध्यान से, क्या बोले ग्राही से क्या तात्पर्य है, और अगर हमारे शरीर में ग्राही कार्य, हमारे शरीर में ग्राही कार्य न करें तो क्या हो जाएगा? सुनना क्या हो जाएगा। बोले वातावरण से विभिन्न सूचनाओं का पता कुछ तंत्रिका कोशिका के विशेषीकृत सिरों द्वारा लगाया जाता है, जिन्हें हम क्या नाम दे देते हैं, ग्राही नाम दे देते हैं। ठीक है, इनका कार्य बाहरी वातावरण से सूचनाओं को एकत्र करना और कहां लेकर के जाना, बोले मेरुरज्जु तक लेकर के जाना। कहां लेकर के जाना, मेरुरज्जु तक लेकर के जाना, भेजना होता है। ठीक है, और ग्राही के ठीक से काम ना करने की स्थिति में ये सूचनाओं का एकत्रीकरण नहीं कर पाएंगे। जैसे कि त्वचा के ग्राही द्वारा काम ना करने की स्थिति में गर्म ठंडे का एहसास नहीं होगा, उसको पता ही नहीं चलेगा कि भाई कुछ गर्म लग रहा है। ठीक है बेटा, इतनी कहानी समझ में आ रही है। यहीं पर आपसे ये डायग्राम, ये चित्र पूछा जा सकता है, तो इसे ध्यान रखना। ये प्रतिवर्ती क्रिया का है।
वही चीजें हैं, बस यहाँ पे डायग्राम के फॉर्म में बनाई हुई है। जैसे कि ये हाथ है, हाथ के अंदर क्या उपस्थित होते हैं, ग्राही होते हैं, ठीक है, ग्राही होते हैं। और इन्हें अगर कुछ गर्म लगा तो ये इंफॉर्मेशन यहाँ से एक तंत्रिका के द्वारा कहाँ पर जा रही है, बोले ये मेरुरज्जु के पास में जा रही है, ठीक है। ये पूरा हिस्सा किसका होता है, बोले ये मेरुरज्जु का होता है। इस तंत्रिका को हमने नाम दिया क्या, संवेदी तंत्रिका नाम दिया। मेरुरज्जु ने एनालाइज किया और पूरी इंफॉर्मेशन को बोले लेकर के आया है कहाँ पर, बोले मसल्स के पास में लेकर के आया। ये क्या है, मसल है, इसी को हम बोलते हैं काम करने वाला या फिर कार्यकर बोल दिया। तो जिस तंत्रिका ने लेकर के आया उसका नाम हुआ प्रेरक तंत्रिका कोशिका, ठीक है बेटा। चलो आगे बढ़े, चलो भाई आगे की ओर अगर हम बढ़े तो हमारे पास में अगला सवाल आता है, प्रतिवर्ती क्रिया से आप क्या समझते हैं, इसका नामांकित चित्र बनाइए। नामांकित चित्र तो अभी हम पढ़ करके आए हैं, परिभाषा भी आपको पता है क्या होती है। संवेदी अंगों में उपस्थित ग्राही के द्वारा ग्रहण किए गए उद्दीपन को संवेदी तंत्रिकाओं द्वारा मेरुरज्जु तक लेकर के जाना और तुरंत ही उसका प्रत्युत्तर, मतलब उससे रिलेटेड काम को करवाना, प्रत्युत्तर चालक तंत्रिकाओं द्वारा पेशियों में लाकर उन्हें उत्तेजित करने की क्रिया को हम क्या बोल देते हैं, प्रतिवर्ती क्रिया बोल देते हैं। ठीक है बेटा, इतनी कहानी क्लियर है। चलो भाई आगे की ओर अगर हम बढ़े, आगे की ओर अगर हम बढ़े, हमारे पास में सवाल आया है क्या, बोले केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में सम्मिलित है। चलो भाई थोड़ी सी नई बात, थोड़ी सी नई बात यहां पर आया है क्या, बोले केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, ऐसा कुछ एक नाम आया है। अब सुनना भाई, होता क्या है, होता क्या है कि हमारे शरीर के अंदर, हमारे शरीर के अंदर मस्तिष्क तो है, हमारे शरीर के अंदर क्या है बेटा, बोले मस्तिष्क तो है। अब मस्तिष्क के साथ में बोले क्या पाया जाता है, बोले रीढ़ की हड्डियों के अंदर, रीढ़ की हड्डियों के अंदर बोले क्या प्रेजेंट है, क्या उपस्थित है, बोले मेरुरज्जु उपस्थित है। क्या उपस्थित है, मेरुरज्जु। तो ये वाला जो हिस्सा है ये पूरा की पूरा ये हुआ हमारे पास में क्या, बोले हमारा मस्तिष्क हुआ, ये हमारे पास में हुआ है क्या, मस्तिष्क हुआ। ठीक है बेटा। अब दूसरा अगर हम बात करें, ये वाला जो है इसकी अगर हम बात करें, ये हमारे पास में क्या हुआ, बोले ये मेरुरज्जु है। इसकी अगर हम बात करें तो ये क्या है, बोले मेरुरज्जु। अब होता क्या है कि हमारे शरीर में, हमारे शरीर के ऊपर जो मेन रूप से जो नियंत्रण रखने का काम है, कंट्रोल रखने का काम है, वो मस्तिष्क का है। ठीक है। लेकिन मस्तिष्क साथ में हेल्प लेता है किसकी, इस मेरुरज्जु की हेल्प लेता है। किसकी हेल्प लेता है, मेरुरज्जु की। क्यों, बोले मस्तिष्क यहाँ पे बैठा हुआ है, यहाँ पर है, उसको पूरे शरीर के ऊपर नियंत्रण रखना है तो वो बीच में एक उसका असिस्टेंट बना रखा है उसने, किसको, बोले मेरुरज्जु को उसने असिस्टेंट बना रखा है। अब ये मस्तिष्क और मेरुरज्जु इनका काम है पूरी बॉडी के ऊपर क्या बनाना, बोले कंट्रोल बना करके रखना। ठीक है, ये मेन सिस्टम, ये मेन कंट्रोल सिस्टम में होते हैं मस्तिष्क और मेरुरज्जु। तो इन दोनों को मिला करके, इन दोनों को हम मिला करके बोल देते हैं कि ये दोनों की दोनों बोले क्या बना लेते हैं, बोले ये दोनों बना लेते हैं केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को बना लेते हैं। क्या बनाते हैं, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को बना रहे हैं। ठीक है, इसी को हम इंग्लिश में बोलते हैं क्या, बोले सेंट्रल नर्वस सिस्टम बोला जाता है, सीएनएस इसको बोला जाता है। अब बात कुछ ऐसी कि मस्तिष्क तो यहाँ पर उपस्थित है और मेरुरज्जु हमारा ये जो पूरा रीढ़ की हड्डी होती है उसके अंदर, स्पाइनल कॉर्ड के अंदर बोले हमारा पूरा वर्टिब्रल कॉलम के अंदर क्या है बोले उपस्थित है कौन, स्पाइनल कॉर्ड। ठीक है, अब बात ये कि जैसे मैंने कहा भाई इस हाथ के अंदर, इस हाथ के अंदर कोई नियंत्रण रखना है, हाथ के अंदर क्या करना है, नियंत्रण, मतलब इस हाथ को पीछे लाना है, आगे करना है, मूव कराना है, गति कराना है। ठीक है, तो ये जो गति कराने का काम है ये कौन करता है, बोले मेरुरज्जु तो यहाँ बीच में बैठा हुआ है, तो मेरुरज्जु ने अपने अंदर से कुछ तंत्रिकाओं को क्या करा है, पूरे शरीर में फैला रखा है, कुछ तंत्रिकाओं को क्या करा है, पूरे शरीर में फैला करके रखा है। किसने, मेरुरज्जु ने फैला रखा है भाई। तो मेरुरज्जु से बोले बहुत सारी तंत्रिकाएं निकली हैं और कहाँ फैली हुई है, बोले ये शरीर के अंदर फैली हुई है, अलग अलग जगह पर ये तंत्रिकाएं क्या हो रही हैं, बोले जा रही हैं, अलग अलग जगह पर जा रही है। इन तंत्रिकाओं को, इन तंत्रिकाओं को हम नाम दे देते हैं, इन तंत्रिकाओं को हम नाम दे देते हैं किसका, बोले इनका नाम हुआ है मेरु तंत्रिका। मेरुरज्जु से निकली है इसलिए इनका नाम हुआ है क्या, बोले मेरु तंत्रिका नाम हुआ है। ठीक है बेटा, अब दूसरी अगर हम बात करें, दूसरी हम बात करें कि भाई मस्तिष्क से भी, मस्तिष्क से भी कुछ तंत्रिकाएं निकलती हैं और मस्तिष्क से जो तंत्रिकाएं निकलती हैं, मस्तिष्क से जो तंत्रिकाएं निकलती हैं, इन तंत्रिकाओं को हम नाम दे देते हैं क्या, बोले इन तंत्रिकाओं का नाम हो गया है कपाल तंत्रिका। इन तंत्रिकाओं का नाम हुआ है क्या, कपाल तंत्रिका। ठीक है बेटा, तो कपाल तंत्रिका और दूसरा हुआ हमारे पास में बोले मेरु तंत्रिका नाम हुआ। इन कपाल तंत्रिका और मेरु तंत्रिका को मिला करके, कपाल तंत्रिका और मेरु तंत्रिका को मिला करके हम नाम दे देते हैं क्या, बोले इसका नाम हुआ है परिधीय, परिधीय तंत्रिका तंत्र नाम दिया है। इसका नाम हमने रख दिया है क्या, परिधीय तंत्रिका तंत्र नाम रख दिया है, या फिर इसी को इंग्लिश में हम बोल देते हैं क्या, बोले PNS, peripheral nervous system उसका नाम हो गया है। ठीक है, कहानी इतनी समझ में आ रही है। अब इस परी-, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का काम क्या होता है, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का काम है कि जो आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम है ना, जो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, कौन, बोले मस्तिष्क और मेरुरज्जु और शरीर के बीच में, शरीर के बीच में जो कॉम्बिनेशन है, जो कॉम्बिनेशन है, जैसे मैंने कहा इस हाथ को हटाना है तो भाई मस्तिष्क तो नीचे आएगा नहीं हाथ को बोलने के लिए, हाथ की मसल्स को, मेरुरज्जु तो सेंटर पार्ट में बैठा हुआ है तो वो भी नहीं आएगा, तो मेरुरज्जु से निकलने वाली कुछ तंत्रिका, मेरु तंत्रिका कहां पर आई है, हाथों के अंदर, और वो किसके काम को, बोले केंद्रीय तंत्रिका के काम को करवा रही है। ठीक है, तो परिधीय तंत्रिका तंत्र का काम होता है कि शरीर और इस केंद्रीय तंत्रिका तंत्र के बीच में आपस में बोले तालमेल बैठाने का काम करता है, कॉम्बिनेशन बैठाने का काम किसका होगा, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम का होगा। ठीक है बेटा, चलो यहां से अगर हम देखें हमारा सवाल क्या पूछ रहा है, उसने पूछा केंद्रीय तंत्रिका तंत्र में कौन सम्मिलित है, तो मैंने अभी कहा मस्तिष्क भी सम्मिलित है, मेरुरज्जु भी सम्मिलित है, इसलिए आंसर आ जाएगा क्या हमारे पास में, उपरोक्त दोनों हमारे पास में आ जाएगा। लेकिन यहां से आपसे छोटी सी एक परिभाषा पूछी जा सकती है, क्या पूछेगा, बोले केंद्रीय तंत्रिका को परिभाषित कीजिए या फिर परिधीय तंत्रिका तंत्र को परिभाषित कीजिए। तो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, तंत्रिका तंत्र का वह भाग जो संपूर्ण शरीर से सूचनाओं को प्राप्त करके उसका समाकलन करता है, उसे हम नाम देंगे क्या, सीएनएस।
उसका नाम होगा क्या? सीएनएस। और परिधीय तंत्रिका तंत्र की बात करें तो वह भाग जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र एवं शरीर के मध्य संबंध स्थापित करता है, वो किस नाम से जाना जाएगा? पीएनएस के नाम से। और इसमें कौन आता है? बोले कपाल तंत्रिका। और कौन आती है? बोले मेरु तंत्रिका आती है। ठीक है भाई, इतनी कहानी क्लियर है। बोले जी गुरुजी क्लियर है। चलो भाई आगे की ओर अगर हम बढ़े, आगे की ओर अगर हम बढ़े, हमारे पास में सवाल है क्या? बोले मेरुरज्जु के आघात से क्या हो सकता है? मेरुरज्जु के आघात से क्या हो सकता है? अब सुनना भाई, मैंने अभी कहा कि शरीर के बीच में और मेरुरज्जु या फिर मस्तिष्क के बीच में तालमेल बैठाने का काम होता है परिधि तंत्रिका तंत्र का। ठीक है, अब मान लो, अब मान लो जैसे मस्तिष्क ने सोचा कि भाई आपके ये पैर को क्या करना है, बोले गति कराना है। ठीक है, तो मस्तिष्क पहले बोल सूचना भेजता है किसके पास? मेरुरज्जु के पास। मेरुरज्जु अपनी तंत्रिका के द्वारा सूचना भेज देगा किसके पास? पैरों की मसल्स के पास, मांसपेशियों के पास में, और पैर क्या करेगा? बोले गति करेगा। लेकिन अगर आपका मेरुरज्जु काम ना करे, आपका मेरुरज्जु काम ना करे, तो मस्तिष्क ने तो सोचा कि भाई पैर को क्या करना है, बोले ऊपर उठाना है, और मस्तिष्क ने सोच करके इंफॉर्मेशन दी किसको? मेरुरज्जु को, लेकिन मेरुरज्जु ने उसको आगे भेजा नहीं। अब मेरुरज्जु ने आगे इंफॉर्मेशन को भेजा नहीं, पैरों की मांसपेशियों तक इंफॉर्मेशन गई नहीं, तो भाई पैर तो गति करेगा ही नहीं, पैर गति नहीं करेगा। हमारे शरीर का वो अंग काम करना ही क्या कर देगा? बंद कर देगा। ठीक है, जैसे मैंने कहा कि अगर मेरुरज्जु काम ना करे या फिर मेरुरज्जु से निकलने वाली मेरु तंत्रिका काम ना करे तो शरीर का वो हिस्सा काम करना बंद कर देता है। ठीक है, जैसे कभी-कभी होता है ना, किसी व्यक्ति का एक साइड पूरा काम करना क्या हो गया, बोले बंद कर दिया। क्यों कर दिया? एक साइड काम करना क्यों बंद कर दिया? बोले मेरुरज्जु काम कर रहा है उसका, लेकिन मेरुरज्जु से जो तंत्रिकाएं इधर के हिस्से में गई है ना, उन तंत्रिकाओं ने काम करना बंद कर दिया। अब मस्तिष्क ने बोला इस हाथ को ऊपर उठाओ, इंफॉर्मेशन गई मेरुरज्जु के पास, मेरुरज्जु तंत्रिकाओं के पास में भेजता है, लेकिन तंत्रिकाएं तो काम ही नहीं कर रही है, तो इंफॉर्मेशन तो गई भी तो बोले वो आ, जो अंग होगा वो गति नहीं करेगा, एक साइड पूरी तरह से क्या हो जाता है, बोले काम करना बंद कर देता है। हम उसको बोलते हैं पैरालिसिस हो गया है, या फिर नाम आता है क्या, बोले लकवा हो गया। तो मेरुरज्जु के आघात से अगर मेरुरज्जु में चोट अगर लगेगी तो क्या हो जाता है, लकवा लग जाता है। क्या लग जाता है? लकवा, पैरालिसिस हो जाता है। ठीक है बेटा, चलो यहीं पर आगे की ओर अगर हम बढ़े, सवाल है हमारे पास में, पौधों में बाह्य उद्दीपनों के अनुसार गति करने की क्षमता क्या कहलाती है? ठीक है, आपको पता है कि हम हम मनुष्यों की बात करें तो मनुष्यों के अंदर होता क्या है बेटा, बोले बहुत सारी गतियां होती हैं। जैसे मैंने कहा ऐच्छिक गति थी आपके पास में, अनैच्छिक गति। ऐच्छिक गति मतलब जो हमारी इच्छा से हो रही थी, हमारा चलने का मन हुआ हम चल लिए। अनैच्छिक गति मतलब हमारा हृदय गति कर रहा है, धड़क रहा है, हमारी इच्छा के बिना वो तो धड़के जा रहा है, ठीक है, वो अनैच्छिक के अंदर हो गया। लेकिन जो पादप होते हैं, पौधों की अगर हम बात करें, उसके अंदर भी क्या होती है, गति होती है। बोले क्या बात कर रहे हो, पौधे भी चलते हैं क्या? नहीं, पौधे चलते नहीं है भाई, लेकिन उनके अंदर गति होती है, उनके अंदर गति होती है, वो हिल डुल सकते हैं एक जगह से, मतलब कुछ विभिन्न प्रकार की गतियों को क्या कर सकते हैं, प्रदर्शित कर सकते हैं।
पौधों के अंदर जो गति होती है वो किस लिए होगी बेटा? तो वो बाहर से कोई चीज, कोई उद्दीपन मिला है उसको, बाहर से कोई उद्दीपन मिला है तो वो गति करेगा। जैसे मैं कहूं कि आपने क्या करा, एक पूरा पूरा बंद कमरा है, उसके अंदर आपने क्या कर दिया, बोले गमले को, एक पौधे को ला करके रख दिया। विंडो एक ओपन की आपने, पूरा कमरा अंधेरा वाला है, गमला सेंटर में रखा हुआ है, वो जो गमला होगा उसके अंदर जो पौधा है वो उस विंडो की तरफ क्या कर रहा है, बोले गति कर रहा है। क्यों? बोले उस पौधे को उधर से प्रकाश मिल रहा है और जिधर प्रकाश मिल रहा है वो उधर की तरफ क्या कर रहा है, गति कर रहा है। ठीक है, तो पौधे ने ये गति की किसके कारण की, बोले बाहर के उद्दीपन के कारण, प्रकाश के कारण गति की। तो जब भी पौधा बाहर के उद्दीपन के कारण गति करेगा, बाहरी उद्दीपन के कारण गति करेगा, तो उस गति का नाम हो जाता है हमारे पास में क्या, अनुवर्तन गति। क्या नाम हुआ उसका, बोले अनुवर्तन गति उसका नाम होगा। ठीक है बेटा, कहानी इतनी समझ में आ रही है। चलो, तो अनुवर्तन गति हम बोलते हैं क्या, बोले पौधों में, पौधों में बोले बाहरी उद्दीपनों के अनुसार गति करने की क्षमता क्या कहलाती है, अनुवर्तन गति कहलाती है। इतनी कहानी क्लियर है। लेकिन बाहरी उद्दीपन कुछ अलग-अलग हो सकते हैं। जैसे मैंने कहा प्रकाश के लिए गति हो रही थी, किसके लिए गति हो रही थी, प्रकाश के लिए, तो उसका नाम हो जाएगा क्या, प्रकाशानुवर्तन। क्या नाम हुआ, प्रकाशानुवर्तन नाम हुआ। जैसे मैंने कहा पौधों की जो जड़ होती है, जड़ें पानी के लिए जाती है, जल के लिए जाती है जमीन के अंदर, तो वो जल के लिए गति कर रही है, इसलिए उनका नाम हुआ जलानुवर्तन गति हुआ। क्या नाम हुआ, जलानुवर्तन गति हुआ। एक पौधा होता है टच मी नॉट, आपने सुना होगा, छुई मुई का पौधा, उसको ऐसा टच अगर करो तो वो एकदम से ऐसा सिकुड़ जाता है। ठीक है, तो उसने स्पर्श के लिए गति की है, इसलिए उसका नाम हुआ स्पर्शानुवर्तन गति। क्या नाम हुआ, स्पर्शानुवर्तन गति। तो हमारे पास में पूछा जा सकता है एक छोटा सा सवाल कि भैया अनुवर्तन गति किसे कहते हैं, क्या तात्पर्य है, ये कितने प्रकार की होती है। तो जो बाहरी उद्दीपनों के कारण होने वाली जो गति होती है उसी को हम क्या नाम दे देते हैं बेटा, अनुवर्तन गति बोल देते हैं। ये छह प्रकार की होती है, सिक्स टाइप्स की होती है। जैसे कि सबसे पहला हमारे पास में आया है क्या, प्रकाशानुवर्तन गति। कौन करता है प्रकाशानुवर्तन गति? तो जो आपकी लीफ होती है, जो पत्तियां होती हैं, ये प्रकाश के लिए संवेदी होती है, प्रकाश के लिए संवेदी होती है पत्तियां, या फिर हम बोल रहे हैं क्या बोले प्ररोह, जो पादप का जमीन से ऊपर वाला हिस्सा है उसका नाम हुआ क्या, बोले प्ररोह। कौन सी गति करेगा, प्रकाशानुवर्तन गति करेगा। जलानुवर्तन गति कौन कर सकता है, तो बोले जो जड़ होती है ना, जो रूट होती है ना, वो कौन सी गति करती है, जलानुवर्तन गति करती है। एक और नाम आया हमारे पास में क्या, गुरुत्वानुवर्तन गति। आपने क्या किया, बोले एक गमला है उसको ऐसे टांग दिया, ठीक है, और जड़े, एक गमला है उसको क्या कर दिया, टांग दिया। जैसे मैंने कहा भाई ये इस तरह से एक पूरा की पूरा गमला, इसके अंदर, इसके अंदर बोले क्या लगा हुआ है, बोले कोई पौधा लगा हुआ है, ठीक है। अब इस गमले के अंदर कोई पौधा अगर लगा हुआ है, इस पौधे से बोले बहुत सारी क्या निकली हुई है, बोले रूट्स निकली हुई है, जड़ें निकली हुई है। अब जब बहुत सारी रूट्स निकली हुई हैं तो इन रूट्स के साथ में कंडीशन ये, इन जड़ों के साथ में कंडीशन ये कि भाई इस शुरुआती समय में तो वो इस तरह से थी, लेकिन बाद में जैसे जैसे ये जड़ें बढ़ने लगेंगी तो इनकी गति इधर के साइड में ना होकर के कहाँ होने लगेगी, नीचे होने लगेगी। क्यों भाई? बोले ये गुरुत्वाकर्षण की तरफ जा रही है। किसकी तरफ जा रही है? गुरुत्वाकर्षण की तरफ जा रही है, इसलिए इनकी गति को हमने नाम दिया है क्या? गुरुत्वानुवर्तन गति। क्या नाम हुआ? गुरुत्वानुवर्तन गति हो गया। कौन कर रही है? बोले ये जड़ें कर रही हैं। ठीक है बेटा। दूसरा हुआ स्पर्शानुवर्तन गति। मैंने अभी आपको एक नाम दिया है, कौन सा वाला? बोले छुई मुई का जो नाम दिया था, जो टच मी नॉट प्लांट था, वो बोलता है कि भाई मुझे मत छुओ, तो वो पादप जो है कौन सी गति करता है? स्पर्शानुवर्तन गति करता है। आगे आया हमारे पास में रसायनुवर्तन गति, ऐसी गति जो किसके कारण हो? रसायन के कारण हो। इसको हम डिटेल में अभी पढ़ेंगे, पर अभी ध्यान रखना कि कौन गति करता है? बोले पराग नलिका करता है। कौन गति करेगा बेटा? बोले पराग नलिका। बोले गुरुजी पराग नलिका क्या होती है? बोले अभी थोड़ी देर बाद में हम इसको समझेंगे। ठीक है, तो पराग नलिका की जो गति होती है वो कौन सी हो गई? रसायनुवर्तन गति हो गई। आगे की आती है क्या? बोले तापानुवर्तन, ऐसी गति जो कि तापमान के कारण हो। कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो दिन के समय में बहुत ज्यादा खिले खिले रहते हैं और रात के समय में मुरझा जाते हैं। क्यों? बोले दिन का तापमान उनको पसंद है, तापमान अगर मिलेगा तो वो खिले खिले से हैं, और तापमान नहीं मिल रहे तो बोले क्या हो गए? मुरझा गए। तो उन पौधों के अंदर कौन सी गति होती है? तापानुवर्तन गति होती है। जैसे कि जो उष्णकटिबंधीय पौधे होते हैं वो इसके अंदर आते हैं। ठीक है बेटा, चलो आगे की ओर अगर हम बढ़े, अगला सवाल हमारे पास में, सवाल से पहले, सवाल से पहले पहले अगर हम देखें किसको, बोले ये हमारे पास में एक पौधा मैं दिखाऊं छुई मुई का, कौन सा है? बोले छुई मुई का हमारे पास में एक पौधा है। ठीक है, इसके साथ में देखना भाई, एक बिफोर वाली कंडीशन और एक आफ्टर। अच्छा खासा बेचारा चौड़ा फेल करके बैठा हुआ है, ठीक है, लेकिन जैसे ही आपने इसको क्या किया, टच किया, इसको जैसे ही क्या किया, टच किया, हाथ लगाया, वो क्या हो गया? बोले सिकुड़ गया। वो क्या हो गया? बोले सहम गया बेचारा, सिकुड़ गया। इसके अंदर सुनना भाई, हमारे अंदर मनुष्यों के अंदर जितनी भी गति होती है ना, वो मांसपेशियों के कारण होती है। किसके कारण? मांसपेशियों के कारण। हमारे अंदर जहां भी गति, जो भी हमारे शरीर का हिस्सा हिल रहा है, वहां पे मांसपेशी उपस्थित है। लेकिन पादपों के अंदर मांसपेशियां नहीं पाई जाती मेरे भाई, पादपों के अंदर मांसपेशियां नहीं पाई जाती, तो फिर ये गति कैसे करते हैं? ये गति कैसे करते हैं? ये पत्तियां आखिर ऐसे मुरझा कैसे गई, किस कारण से गई? तो होता क्या है, सुनना जरा ध्यान से, होता क्या है जरा सुनना। हुआ ये कि जैसे ही आपने इस पौधे को, इस पत्तियों को क्या किया, टच किया, शुरुआती समय में, शुरुआती समय में यहां पर इस पत्ती के अंदर बोले बहुत सारा क्या था, बोले वाटर था, बहुत सारा क्या था, बोले वाटर था। ठीक है, पत्ती के अंदर पूरा की पूरा क्या कौन फैला हुआ था, बोले जल के अणु प्रेजेंट थे, उपस्थित थे। लेकिन जैसे ही आपने इसको क्या कर दिया, बोले टच कर दिया ना, जैसे ही इसको आपने टच किया तो इसके जो जल के अणु हैं वो एक ही दिशा में क्या करने लगे, गति करने लगे। जल के अणु एक दिशा में क्या करने लगे, गति। पहले जल के अणु पूरी पत्ती में फैले हुए हैं बराबर बराबर, जैसे ही हमने इसको क्या किया, टच किया, तो जल के अणु कौन से वाले हिस्से में, बस ये वाले हिस्से में, नीचे वाले हिस्से के अंदर क्या हो गए, आ गए, ऊपर वाले हिस्से में नहीं है। अब जैसे ही नीचे वाले हिस्से में आए तो वो आप वहां पे जब प्रेशर पड़ा, दबाव पड़ा, तो वो पत्तियां क्या हो गई, बोले मुरझा गई। तो इस पत्तियों के अंदर होने वाली जो गति है वो किसके कारण हुई है बेटा, तो बोले ये जल के अणु के कारण हुई है। किसके कारण हुई है, जल के अणु के कारण गति हुई है। इसके अंदर कोई मांसपेशियां नहीं पाई जाती, पौधे जो भी गति कर रहे हैं वो जल के अणु के कारण गति कर रहे हैं। चलो भाई आगे बढ़े हम, आगे अगर हम बढ़े, सवाल है हमारे पास में प्रकाशानुवर्तन गति के, के अंतर्गत पौधों का कौन सा भाग आता है। तो अभी हमने पढ़ा प्ररोह प्रकाशानुवर्तन गति करता है और पत्तियां भी, इसलिए आंसर आएगा हमारे पास में डी वाला। ठीक है मेरे भाई, चलो भाई आगे की ओर अगर बढ़े, आगे की ओर बढ़े, पराग नलिका की बीजांड की तरफ जाने की प्रक्रिया। हाँ भाई इसको बड़े ही तबीयत से जरा समझना है, सुनना जरा ध्यान से। होता क्या है, बोले पौधों के अंदर, पौधों के अंदर बोले उपस्थित होते हैं क्या, बोले पुष्प उपस्थित होते हैं, और पुष्प के अंदर ये सबसे आंतरिक वाला हिस्सा होता है, ये सबसे आंतरिक वाला हिस्सा होता है। इस आंतरिक वाले हिस्से के अंदर यहाँ पर एक संरचना उपस्थित है, यहाँ पर क्या उपस्थित है, एक संरचना उपस्थित है। इस संरचना को हम नाम दे रहे हैं, इस संरचना को हम नाम दे रहे हैं क्या, बोले बीजांड नाम दे रहे हैं। ठीक है, क्या नाम दिया है, बीजांड इसका नाम रख दिया है हमने। ठीक है, अब इसी पौधे के अंदर बोले यहां से कुछ इस तरह की संरचनाएं निकली होती हैं, इस तरह की संरचनाएं ये निकली हुई होती हैं। ठीक है भाई, इनके अंदर बोले बनता है क्या, बोले इसके अंदर बनता है पराग कण बनता है। क्या बनेगा, पराग कण बनेगा। अब ये जो पराग कण है ना, ये पहुंचता है कहां पर, बोले ये यहां पर स्टिग्मा के ऊपर पहुंचा। ठीक है, परागकण जैसे ही वहां पर पहुंचता है भाई, उसके अंदर परागकण के अंदर बोले क्या होता है, बोले एक पराग नलिका का निर्माण होता है। क्या होता है, पराग नलिका। जैसे मैंने कहा ये पूरा की पूरा आपका क्या है, परागकण। इसके अंदर यहां पर, यहां पर क्या है, बोले नर युग्मक है। यहां पर क्या है, नर युग्मक बैठे हुए हैं। ठीक है भाई, अब यहां पर ये वाला जो हिस्सा होता है ना, इस बीजांड के अंदर बोले बैठा हुआ है कौन, बोले बैठा हुआ है कौन, बोले मादा युग्मक बैठा हुआ है। कौन बैठा हुआ है, मादा युग्मक। बीजांड के अंदर बोले कौन उपस्थित है, बोले हमने कहा मादा युग्मक उपस्थित है। अब हुआ ये कि भैया नर युग्मक को कहां पहुंचना है, मादा युग्मक के पास में पहुंचना है। तो इस नर युग्मक के अंदर, इस परागकण के अंदर बोले एक छोटी सी एक नलिका बनती है, एक छोटी सी क्या बनती है, नलिका। और ये नलिका धीरे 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 वृद्धि करेगी, ग्रोथ करेगी, और ये जाएगी कहां पर, बोले ये जाती है कहां पर, बोले मादा युग्मक के पास में जाती है। अब बात ये आती है, सवाल आपसे ये पूछा है कि ये पराग नलिका, इसका क्या नाम रखा मैंने, बोले पराग नलिका इसका नाम रखा। तो ये पराग नलिका आखिर बीजांड की तरफ ही गति क्यों कर रही है, इधर ही क्यों गई एकदम लाइन से, इधर नहीं गई, इधर नहीं गई, सीधे यहीं पर क्यों गई? तो होता क्या है कि यहाँ पर ये जो कोशिकाएं होती है ना, ये कोशिकाएं यहाँ पर कुछ रसायन बनाती है। क्या बनाती है? रसायन, केमिकल बनाती है, और यही रसायन उस पराग नलिका को क्या कर रहा है? आकर्षित कर रहा है। जैसे मनुष्यों के अंदर उन्होंने कहा भाई कोई अच्छी सी परफ्यूम लगाई है तो आकर्षित होते हैं, अट्रैक्ट होते हैं। सेम परिस्थिति यहाँ पर चल रही है कि इस परफ्यूम के कारण, इस रसायन के कारण ये पराग नलिका क्या हो रही है? आकर्षित हो रही है। तो रसायन के कारण पराग नलिका गति कर रही है, रसायनुवर्तन गति है। कौन सी गति है? रसायनुवर्तन गति। हमारे पास में आ गया कौन सा वाला? डी वाला आंसर आ गया। ठीक है भाई, इतनी कहानी समझ में आ रही है। चलो बहुत ही बढ़िया, आगे की ओर अगर हम बढ़े, सवाल आया है छुईमुई पौधों में गति होती है, छुईमुई के अंदर गति होती है, कौन सी गति थी? स्पर्शानुवर्तन गति थी। लेकिन सवाल में कुछ अलग पूछा है, उसने कहा जल की मात्रा में परिवर्तन से, स्टार्च की मात्रा में, उष्मा में परिवर्तन से। किसके कारण हुआ था भाई? किसके कारण? हमने पढ़ा है, बोले गुरुजी हमने पढ़ा है, हमने पढ़ा है क्या, किसके कारण होता है? जल की मात्रा में परिवर्तन के कारण होता है। ठीक है भाई, यहीं पर एक गोल्डन लाइन आपको लिख करके दी मैंने कि जंतुओं की तरह पादपों में सूचनाओं के चालन के लिए कोई विशिष्टीकृत ऊतक नहीं होते, कोई भी मसल्स नहीं होती हैं। ठीक है, तो जंतुओं की तरह गति करने के लिए कुछ कोशिकाएं अपनी आकृति बदल लेती हैं। क्यों बदल लेती है? जल की मात्रा में परिवर्तन करके। किसके कारण? जल की मात्रा में परिवर्तन करके। आगे की ओर बढ़े भाई, अगले सवाल पे चले, चलो चलो चलो। आया है क्या? बोले छुईमुई पादप में गति तथा मानव टांग में होने वाली गति में क्या अंतर है? सवाल बहुत ही आईएमपी है, सुनते हुए जाओ। छुईमुई के अंदर जो गति हुई है वो जल की मात्रा में परिवर्तन के कारण हुई है, और हमारी टांगों में जो गति होती है वो ऐच्छिक क्रियाओं के कारण होती है। इसके कारण ऐच्छिक। हमने सोचा और हम चल दिए, हमारी टांगों ने क्या की? गति की। क्यों? बोले ऐच्छिक प्रक्रिया थी, हमारी मांसपेशियों ने क्या किया? काम किया। तो यही दोनों के अंदर क्या होता है? डिफरेंस होता है। छुईमुई पादप स्पर्श करते ही पत्तियां झुका या बंद कर लेता है, संवेदनशीलता का क्या करता है? परिचय देता है। ठीक है, छुईमुई में गति किसके कारण हुई थी? बोले पादप हार्मोन के प्रभाव के कारण एवं जल की गति के कारण होती है। लेकिन हमारी टांग में होने वाली गति कौन सी प्रक्रिया है? ऐच्छिक क्रिया का, का, का परिणाम है, जो किसके कारण होती है? अनुमस्तिष्क के द्वारा संचालित होती है। किसके द्वारा होती है? अनुमस्तिष्क के द्वारा संचालित होती है। ठीक है भाई, चलो आगे की ओर अगर हम बढ़े, अगला सवाल अगर हम देखें, हमारे पास में आया है मटर का पौधा बाड़ पर प्रतान की सहायता से चढ़ जाता है क्योंकि? भाई जो मटर का पौधा है, मटर का पौधे की अगर हम बात करें, इसके अंदर बोले एक कंडीशन ये, जैसे आपने देखा हो कि ये कोई भी पौधा है, इसके अंदर इसके अंदर बोले कोई पत्तियां उपस्थित है, इन पत्तियों के साथ में ही यहां पर लड़कियों के बालों के जैसी, लटों के जैसी एक संरचना ये निकली है। इसका नाम होता है क्या बेटा? बोले प्रतान होता है। इसका नाम होता है क्या? प्रतान। और ये जो प्रतान है ना, जो टेंड्रिल है ना, ये स्पर्श के लिए संवेदनशील है। कैसा है? बोले स्पर्श के लिए संवेदनशील है, स्पर्श संवेदनशील होता है, ठीक है। अब स्पर्श, स्पर्श के लिए ये क्या है बोले संवेदनशील है, अच्छी बात है, लेकिन ये आखिर उस पौधे के अंदर उपस्थित क्यों है? तो इस प्रतान का काम है, ये प्रतान का काम है कि उस पौधे, पौधे को किसी सहारे के साथ में इसे अटैच कर दे ताकि पौधा धीरे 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 कहाँ चढ़े, ऊपर के साइड में चढ़े। ये जो टेंड्रिल होता है ना, ये प्रतान उसी पौधे के अंदर होगा जिसके अंदर तना नहीं होगा, ठीक है, जिसके अंदर तना नहीं होगा। जैसे गिलकी का अगर कभी पौधा देखा हो, लौकी का अगर देखा हो, उनके अंदर तना नहीं होता, बेल के फॉर्म में होता है, और उसमें कौन प्रेजेंट होता है, उपस्थित होता है, प्रतान। अब ये प्रतान हम उसको क्या करते हैं, पौधे को लगाने के लिए उसके पास में लकड़ी को गाड़ देते हैं, ठीक है, ताकि वो सहारा लेकर के कहाँ जाए, ऊपर जाए। होता क्या है कि प्रतान जो है ना, प्रतान ये इस तरह से इस सहारे के पास में आया, ये इतना लंबा प्रतान है, ये इस सहारे के पास में आया है। तो इस प्रतान का ये जो हिस्सा जिस जो कि किससे टच हो रहा है, इस, इस सहारे से टच हो रहा है, उस हिस्से के अंदर, जिस हिस्से के अंदर जो हिस्सा प्रतान का किससे टच हो रहा है, सहारे से टच हो रहा है, उस हिस्से के अंदर एक हार्मोन होता है, नाम होता है ऑक्सिन। वो ऑक्सिन क्या होता है, बनना कम हो जाता है, बनना क्या हो गया, कम। और आगे वाले हिस्से के अंदर वो ऑक्सीजन बनना क्या हो गया, ज्यादा हो गया। ऑक्सीजन जहां रहता है वहां पर गति होती है। अब ऑक्सीजन ये जो जिस हिस्से में टच हुआ है वहां पे ऑक्सीजन नहीं है, तो वहां की कोशिकाएं गति मतलब, अ, वृद्धि नहीं कर रही है, और आगे वाली क्या है बोले वृद्धि कर रही है। तो ये वाला हिस्सा आगे वाला आगे से आगे बढ़ता हुआ जाएगा और धीरे धीरे वो ऐसे सर्कल में आकर के इस पूरे सहारे से क्या हो जाता है, लिपट जाता है। सहारे से क्या हो जाता है, लिपट जाता है। और प्रतान के सहारे से वो पौधा धीरे धीरे कहाँ चढ़ता है बोले ऊपर के साइड में बोले चढ़ता है, उसे पकड़ बना करके क्या करेगा, रखता है। जैसे मैं इसमें एक अगर फोटो दिखाऊं आपको, ये इस तरह से एक सहारा है और यहाँ पे ये कौन है बोले प्रतान चारों तरफ क्या हो गया बोले घूम गया है, और वो सहारा उसको क्या कर रहा है बोले ऊपर चढ़ाने में मदद कर रहा है। तो यहाँ पर हमारे से सवाल यही पूछा गया है, सवाल यही पूछा गया है कि मटर का पौधा बाड़ पर प्रतान की सहायता से चढ़ जाता है, क्यों चढ़ जाता है? तो भाई पहला ऑप्शन हमारे पास में दिया है कि भैया प्रतान स्पर्श के लिए संवेदनशील है। हाँ मैंने अभी बताया कि स्पर्श के लिए संवेदनशील होता है, असंवेदनशील नहीं सर, ऐसा नहीं होता। प्रतान ऑक्सीजन के कारण बढ़ता है, ये बात भी भाई सही है। जो हिस्सा टच में रहेगा उसमें ऑक्सीजन कम बनेगा और जो टच में नहीं रहेगा उसमें ऑक्सीजन ज्यादा बनेगा। मतलब आंसर आएगा हमारे पास में कौन सा, ए और सी दोनों, ए और सी दोनों आएगा। ठीक है भाई, आगे बढ़े, बहुत ही बढ़िया, बहुत खूब, चलो आगे और बढ़े। चलो भाई सवाल है आपके पास में, किसी सहारे के चारों ओर एक प्रतान की वृद्धि में ऑक्सीजन किस प्रकार सहायता करता है? कुछ नहीं है, वही है जो हमने सुना और जो हमने समझा। प्रतान स्पर्श के लिए संवेदनशील है। पौधे जब किसी सहारे के संपर्क में आते हैं तो प्रतान का जो भाग सहारे के पास होता है उसकी वृद्धि उतनी तीव्रता से नहीं होती, नहीं होती, जबकि प्रतान का वह भाग जो सहारे से दूर होता है, जो सहारे से दूर है उसमें क्या होगा, वृद्धि ज्यादा होगी, वह अधिक तीव्रता से वृद्धि करता है, क्योंकि उस ओर ऑक्सीजन की सांद्रता अधिक होती है। ठीक है भाई, चलो तो ये सवाल हमारे पास में इससे ही, इसी वस्तुनिष्ठ प्रश्न से हमारे पास में ये लघुत्तरीय बन सकता है। आगे की ओर अगर हम बढ़े, हमारे पास में सवाल आता है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया केवल जंतुओं में पाई जाती है? कौन सी प्रक्रिया केवल जंतुओं में पाई जाती है? तो भाई अगर हम बात करें, सुनना जरा ध्यान से, वृद्धि की बात करें तो वृद्धि मतलब ग्रोथ, ठीक है, तो वृद्धि तो हमारे अंदर भी होती है और पौधों के अंदर भी होती है, दोनों के अंदर पाई जाती है, तो वृद्धि तो हमारे पास में आंसर नहीं है। आगे की अगर हम बात करें श्वसन, श्वसन का मतलब क्या होता है? बोले ऊर्जा निर्माण की प्रक्रिया को हम बोलते हैं श्वसन। हमारे अंदर ग्लूकोज से ऊर्जा का बनना श्वसन, पौधों में भी ऊर्जा का निर्माण होता है श्वसन, मतलब श्वसन तो पौधों में भी उपस्थित है और जंतुओं में भी, मतलब ये हमारा आंसर नहीं हो सकता। दूसरी अगर हम बात करें, हमारे अंदर एक बहुत खतरनाक प्रणाली होती है, नाम होता है उसका तंत्रिकीय नियंत्रण। जैसे मैंने कहा आपके अंदर मेन जो ऑर्गन होता है वो होता है मस्तिष्क, मस्तिष्क से तंत्रिकाएं निकली होती है और वो पूरे शरीर को क्या कर रही है, नियंत्रण में रखे हुए है। मस्तिष्क से तंत्रिकाएं हैं, तंत्रिकाएं क्या कर रही है, पूरे शरीर को नियंत्रण में रख रही है। उस नियंत्रण को हमने बोला तंत्रिकीय नियंत्रण। ये जो नियंत्रण है ये पौधों के अंदर भाई नहीं होता है, ये सिर्फ किसके अंदर होता है, जंतुओं के अंदर होता है। तो हमारे पास में आंसर तो आ गया हमारे पास में कौन सा, बी वाला, कि भाई तंत्रिकीय नियंत्रण सिर्फ और सिर्फ किसके अंदर पाया जाता है, जंतुओं के अंदर पाया जाता है। ठीक है भाई, चलो आगे की ओर अगर हम बढ़ें, एक नाम आया हमारे पास में, क्या बोले, हार्मोनल नियंत्रण। किसकी बात कर रहे हैं, हार्मोनल नियंत्रण। ये कहानी क्या होती है हार्मोनल नियंत्रण की, इसको हम जरा समझ लेते हैं। ठीक है, तो सुनो भाई जरा ध्यान से देखो, मैंने आपको बोला कि हमारे शरीर के अंदर मस्तिष्क उपस्थित है। ठीक है, हमारे शरीर के अंदर कौन उपस्थित है, बोले मस्तिष्क उपस्थित है। अब मस्तिष्क के साथ में परिस्थिति, मस्तिष्क के साथ में कंडीशन क्या थी, बोले मस्तिष्क पूरे शरीर के ऊपर कंट्रोल करके रख रहा था। ठीक है, पूरे शरीर के ऊपर कंट्रोल कर रहा था। लेकिन भाई मस्तिष्क बेचारा बहुत ज्यादा बिजी है बहुत सारे कामों को करने के लिए। अब होता क्या है, कुछ काम ऐसे होते हैं जो कि उन जिन भी कोशिकाओं के द्वारा काम किया जा रहा है वो उन कोशिकाओं को बार-बार बोलने की जरूरत पड़ रही है। जैसे मैंने कहा कोई व्यक्ति के अंदर अभी पांच साल का है, उसके अंदर अच्छी खासी ग्रोथ हो रही है, तो जब ग्रोथ हो रही है तो उसके शरीर की हर एक कोशिका क्या हो रही है, बढ़ रही है। अब हर एक कोशिका बढ़ रही है तो मस्तिष्क के पास में इतना समय नहीं है कि हर एक कोशिका को जाकर के बोले कि भाई तू बढ़, तू भी बढ़, तू भी बढ़ और तू भी बढ़, सबको जाकर के नहीं बोल सकता। तो मस्तिष्क ने सोचा कि भाई पूरे शरीर के ऊपर अगर नियंत्रण करना है अपने को तो कुछ दूसरी प्रणाली को बनाना पड़ेगा। मस्तिष्क ने क्या किया, बोले कुछ नए नए अंगों को बनाया, इन अंगों को नाम दिया है क्या, बोले ग्रंथि नाम दिया। क्या नाम दिया भाई, ग्रंथि नाम दिया। ठीक है, किसको बनाया मस्तिष्क ने, बोले ग्रंथियों को बनाया। अब ग्रंथियों को जब मस्तिष्क ने बनाया तो इन ग्रंथियों का काम है, इन ग्रंथियों का काम होता है किसको बनाना, बोले रसायन को बनाना। ग्रंथियां बनाती है किसको, बोले रसायन को। रसायन मतलब केमिकल को बनाती है, और उसी रसायन को हम नाम दे देते हैं किसका, बोले हार्मोन का। क्या नाम दे देते हैं, हार्मोन का। और वो हार्मोन क्या करता है, बोले हर एक कोशिका के पास में जाएगा और उससे उस काम को क्या करेगा, करवाएगा। जैसे जैसे आपका मस्तिष्क आपके शरीर की संपूर्ण कोशिकाओं को नहीं बोल सकता कि भाई ग्रोथ करो, ग्रोथ करो, तो मस्तिष्क ने क्या कर दिया, बोले एक ग्रंथि को बनाया। ग्रंथि का नाम था क्या, बोले पीयूष ग्रंथि। क्या नाम था, मैं यहां पे लिख देता हूं, बोले नाम था क्या हमारे पास में, बोले पीयूष ग्रंथि। किसको बनाया, पीयूष ग्रंथि को बनाया। अब इस पीयूष ग्रंथि के साथ में परिस्थिति ये कहानी है, पीयूष ग्रंथि को मस्तिष्क ने बोल दिया कि भाई आपको क्या करना पड़ेगा, बोले एक हार्मोन बनाना पड़ेगा, एक रसायन। बोले कौन सा रसायन? बोले उस रसायन को आप नाम दे दो क्या? बोले वृद्धि हार्मोन नाम दे दे। तो क्या नाम दे दो? बोले रसायन है इसलिए नाम दिया क्या? हार्मोन नाम दिया। और वो क्या करवाएगा? वृद्धि करवाएगा, इसलिए उसका नाम हुआ क्या? वृद्धि हार्मोन। कौन बना रही है? बोले पीयूष ग्रंथि। कौन बना रही है? पीयूष ग्रंथि। इसका काम है, वृद्धि हार्मोन का काम है बोले शरीर की क्या कराना? बोले वृद्धि कराना। वृद्धि हार्मोन का काम है क्या कराना? बोले शरीर की क्या करवाएगा? वृद्धि करवाएगा। कौन कराएगा भाई? वृद्धि हार्मोन। शरीर की क्या करा रहा है? बोले ये वृद्धि करा रहा है। ठीक है, अब ये काम दिया किसने? बोले पीयूष ग्रंथि को ये काम दिया किसने? मस्तिष्क ने। और मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा? तो बोले मस्तिष्क का एक हिस्सा होता है, नाम होता है क्या? हाइपोथैलेमस। क्या नाम होता है? हाइपोथैलेमस। क्या नाम हुआ मेरे भाई? हाइपोथैलेमस नाम हुआ। तो हाइपोथैलेमस, थैलेमस इसने बोला पीयूष ग्रंथि को, पीयूष ग्रंथि उसका शूटर है, ठीक है, उसने क्या करा, हाइपोथैलेमस ने बोल दिया पीयूष ग्रंथि को कि भाई तू एक काम कर, एक रसायन बना, उस रसायन का नाम होगा क्या? बोले वृद्धि हार्मोन नाम होगा, और उसके सहारे तू शरीर की सारी कोशिकाओं की क्या करवाएगा? बोले वृद्धि करवाएगा। ठीक है, बोले अच्छी बात है। अब पीयूष ग्रंथि ने बात मान ली किसकी? बोले हाइपोथैलेमस की बात मान ली है भाई। ठीक है, तो ये कहानी चल रही है। अब बात यह है कि सिर्फ शरीर के अंदर वृद्धि कराना ही एक काम नहीं है, शरीर के अंदर और भी बहुत सारे काम होते हैं। जैसे हमारे शरीर के अंदर ग्लूकोज को नियंत्रण करना रहता है, ठीक है, ब्लड के अंदर ग्लूकोज की मात्रा को क्या करना है? नियंत्रण करना है। अब ब्रेन ने, दिमाग ने सोचा, उन्होंने कहा यार भाई ये काम कौन करेगा, ये काम कौन करेगा? तो बोले ये काम भी अपन किसकी सहायता से कराओ? बोले रसायन की सहायता से कराओ। ठीक है, तो इन्होंने क्या करा, बोले एक ग्रंथि को अपॉइंट कर दिया, एक ग्रंथि को अपॉइंट कर दिया, उस ग्रंथि का नाम हो गया है क्या? बोले अग्नाशय। क्या नाम हुआ? उस ग्रंथि का नाम हुआ अग्नाशय ग्रंथि। ठीक है, अब इस अग्नाशय ग्रंथि को अपॉइंट कर दिया भाई मस्तिष्क ने। मस्तिष्क ने अग्नाशय को बोल दिया कि भाई तू भी क्या कर, बोले रसायन को बना। किसको बना? रसायन को बना। अब अग्नाशय ने कहा ठीक है भाई रसायन बना देंगे। बोले कौन कौन से रसायन? बोले बहुत सारे बनाती है ये, लेकिन बोले मुख्यतः इसमें हमारे पास में नाम आया किसका? बोले इंसुलिन का आया। किसका आया? बोले इंसुलिन। तो अग्नाशय ने किसको बनाया है? इंसुलिन को बनाया है। बोले काम क्या होगा? तो बोले ये ग्लूकोज का नियंत्रण करेगा। किसका? बोले ग्लूकोज, ग्लूकोज की मात्रा का नियंत्रण करेगा कौन? इंसुलिन। ठीक है, मात्रा का ये क्या कर रहा है? बोले नियंत्रण कर रहा है। ठीक है भाई, अब इतनी कहानी समझ में आ रही है। चलो, तो अग्नाशय को अपॉइंट कर दिया बोले मस्तिष्क ने, बोले ये कहानी इसमें समझ में आ गई। आगे की अगर अपन बात करें, बोले और भी बहुत सारे काम है। बोले कौन कौन से काम है? बोले एक और काम है, बोले मनुष्य के अंदर, मनुष्य के अंदर बोले दो कंडीशन होती है, एक तो होता है मेल और एक होता है क्या? फीमेल। एक होता है मेल और एक होता है क्या? फीमेल। अब मेल के अंदर कुछ अलग अलग कैरेक्टर होते हैं, जैसे मेल की हाइट ज्यादा होती है, मसल्स अच्छी खासी होती है, बॉडी एकदम मस्कुलर बॉडी होती है, आवाज थोड़ी सी बाहरी होती है, ये बियर्ड पाई जाती है, ये क्या पाई जाती है? बोले बियर्ड पाई जाती है। ये सारे नर के मेल के कैरेक्टर हो गए। फीमेल के अंदर भी कुछ कहानी होती है। फीमेल के अंदर ये होता है कि भाई हाइट थोड़ी सी कम रहेगी, हेयर्स प्रेजेंट नहीं रहेंगे, आवाज थोड़ी सी कम रहेगी, आवाज थोड़ी सी क्या रहेगी, कम रहेगी, मस्कुलर बॉडी नहीं होगी। तो मेल के अंदर मेल जैसे कैरेक्टर है, फीमेल के अंदर फीमेल जैसे कैरेक्टर है। तो मेल कैरेक्टर और फीमेल कैरेक्टर को लाने का जो काम है वो उनके अंदर पाई जाने वाले दो अंगों के द्वारा किया जाता है। जैसे मैंने कहा कि भाई मेल के अंदर पाया जाता है क्या, बोले वृषण। क्या पाया जाता है? वृषण पाया जाता है। अब इस वृषण को, वृषण को बोले बोल दिया किसने, बोले मस्तिष्क ने बोल दिया। बोले आप भी भाई क्या करो, बोले यार रसायन बनाना पड़ेगा। बोले क्यों बनाना पड़ेगा रसायन, बोले रसायन क्योंकि बोले कुछ काम करना है। बोले रसायन का नाम रख दिया क्या, बोले टेस्टोस्टेरोन, टेस्टोस्टेरोन नाम रख दिया। बोले अच्छी बात है भाई, ये टेस्टोस्टेरोन हमने क्या कर दिया, उस रसायन का नाम रख दिया। बोले काम क्या करेगा, बोले काम एक काम करो, बोले द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का नियंत्रण करो। किसका? द्वितीयक, द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का नियंत्रण, लैंगिक लक्षणों का क्या करना है, बोले नियंत्रण करना है। ठीक है, तो ये काम दे दिया किसको, वृषण को, लक्षणों का क्या करवा दिया, बोले नियंत्रण करा दिया टेस्टोस्टेरोन की मदद से। किसकी मदद से? टेस्टोस्टेरोन की मदद से। अब वृषण भी बात मान गया, उन्होंने कहा चलो भाई अच्छी बात है। ठीक है, अब ये तो हुआ मेल्स के अंदर, फीमेल के अंदर क्या बोले, फीमेल के अंदर हो गए क्या, बोले अंडाशय। फीमेल के अंदर हो गए क्या, बोले अंडाशय हो गए। अंडाशय को भी बोल दिया भाई आप क्या करो, बोले हार्मोन बनाओ, बोले रसायन बनाओ, बोले रसायन बना देंगे। ठीक है भाई, रसायन बनाने लगा तो बोले उस रसायन का नामकरण कर दिया क्या, बोले प्रोजेस्ट्रॉन। क्या नाम रख दिया, बोले प्रोजेस्ट्रॉन उसका नाम रख दिया। ठीक है, प्रोजेस्ट्रॉन इसका नाम रख दिया, फिर एस्ट्रोजन उसका नाम रख दिया भाई। ठीक है, अब प्रोजेस्ट्रॉन एस्ट्रोजन उसका नाम रख दिया, उसका काम क्या, तो बोले इसका भी काम सेम उसी तरह से होगा जैसे कि ये टेस्टोस्टेरोन कर रहा था। क्या कर रहा था, बोले ये द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का नियंत्रण करेगा, द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का नियंत्रण करेगा, द्वितीयक लैंगिक लक्षण का नियंत्रण कर रहा है। ठीक है भाई, लक्षण नियंत्रण। अब हुआ ये कि अच्छी बात है, ये द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का नियंत्रण कर रहा है, अंडाशय को भी काम हो गया। आगे बोले एक और आ गया हमारे पास में क्या, बोले एक नाम आया अधिवृक्क। क्या नाम आया, अधिवृक्क नाम आया। अधिवृक्क क्या, बोले ये किडनी के ऊपर उपस्थित होती है इसलिए इसका नाम हुआ है क्या, अधिवृक्क। वृक्क मतलब क्या, किडनी, किडनी के ऊपर पाई जा रही है इसलिए नाम हुआ अधिवृक्क। और इसको भी बोल दिया भाई तू भी क्या कर, अलग अलग हार्मोन बना। इसने एक बहुत सारा फेमस, एक बहुत ज्यादा फेमस हार्मोन बनाया, उसका नाम था क्या, एड्रीनेलिन। क्या नाम था उसका, एड्रीनेलिन नाम था। अब ये जो एड्रीनेलिन भैया है ना, ये बहुत ही खतरनाक है भाई, इसी को हम बोल देते हैं क्या, बोले फ्लाइट एंड फाइट हार्मोन बोलते हैं, फ्लाइट एंड फाइट हार्मोन इसको बोला जाता है। बोले ऐसा क्यों, ऐसा नाम क्यों रखा, तो सुनना भाई जरा। आपका शरीर जब भी कुछ विषम परिस्थिति में होगा, विषम परिस्थिति मतलब भाई जा रहे थे रास्ते से पीछे लग गया डॉग पीछे, कुत्ता पीछे लग गया। अब हुआ ये कि आपका शरीर उस समय इतनी तेजी से भागेगा जितना पहले कभी जीवन में नहीं भागा हो। ऐसा क्यों हुआ? बोले जैसे ही कोई विषम परिस्थिति है, हमने कोई भूत वगैरह देख लिया, कोई कुत्ता पीछे अगर लग गया, हमारे शरीर में अधिवृक्क एड्रीनेलिन बनाएगा और एड्रीनेलिन भाई बहुत धांसू काम करवाएगा। क्या करेगा? बोले पहला तो ये हमारे अंदर हार्ट बीट को तेज कर देगा, हृदय गति को बढ़ा देगा, पहली चीज देखा होगा ऐसी परिस्थिति में हृदय गति बढ़ जाती है। दूसरा, हाँफने लगोगे, श्वसन दर भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और क्या हो जाएगा, बोले उस समय हम इतनी तेजी से भागेंगे जितनी तेजी से कभी हम भागे नहीं हो, हमें भी नहीं पता कि हम इतनी तेजी से दौड़ सकते हैं। ठीक है, क्यों? बोले एड्रीनल, एड्रीनेलिन का असर हुआ। कैसे असर हुआ? बोले इसने पूरे रक्त को भेज दिया कहां पर, हमारी मसल्स के पास में, ताकि मसल्स को ऑक्सीजन मिले और जल्दी से जल्दी मसल्स क्या करें, हमको दौड़ाए। ये काम करा रहा है कौन? एड्रीनेलिन करा रहा है, इसलिए इसका नाम रख दिया गया फ्लाइट एंड फाइट हार्मोन, इसका नाम रख दिया। और कोई सा नाम आया क्या? बोले यहाँ, यहां पर एक और नाम आया हमारे पास में क्या, बोले थायराइड नाम आया। क्या नाम आया है? थायराइड नाम आया। ठीक है, थायराइड का काम क्या है? बोले थायराइड ग्रंथि ये गले के अंदर पाई जाती है, इसका काम है, इसने भी एक रसायन बनाया, उस रसायन का नाम हमने रख दिया है क्या, बोले थायरॉक्सिन। क्या नाम रख दिया है? थायरॉक्सिन नाम रख दिया। और इस थायरॉक्सिन का काम है आपके शरीर में उपापचय का नियंत्रण करेगा। किसका? उपापचय का नियंत्रण करेगा। मतलब जो ऊर्जा निर्माण की प्रक्रिया होती है ना, ग्लूकोज से जो ऊर्जा निर्माण की जो प्रक्रिया है ना, वो नियंत्रण में है किसके? थायरॉक्सिन में। ठीक है भाई, इतनी कहानी समझ में आ रही है। तो ये मस्तिष्क ने क्या कर दिया, बोले अलग अलग अंगों को काम दे दिए। ये हार्मोन बना रहे हैं और हार्मोन के द्वारा शरीर के ऊपर नियंत्रण रख रहे हैं। ठीक है, इसलिए हमने बोल दिया ये हार्मोनल नियंत्रण कर रहे हैं। अब मस्तिष्क ने सोचा कहीं ऐसा ना हो गड़बड़ की ये अग्नाशय अपनी मनमानी करने लगे, वृषण अपनी मनमानी करने लगे, तो भाई मस्तिष्क को कोई पूछेगा क्या, उसका तो फिर कंट्रोल ही नहीं रहेगा। तो मस्तिष्क ने कहा कि ये नीचे जितनी भी ग्रंथियां हैं ना, ये जितनी भी ग्रंथियां हैं ना, इन सारी ग्रंथियों को, इन सारी ग्रंथियों को कौन कंट्रोल में करेगा? बोले ये पीयूष ग्रंथि। किसकी बात कर रहे हैं? बोले ये जो पीयूष ग्रंथि है ना, ये नियंत्रण में लाएगी किसको? इन सारी ग्रंथियों को। अब पीयूष ग्रंथि का काम है कि इन सबके ऊपर नजर बना करके रखे, इसलिए पीयूष ग्रंथि को हमने इनका बोल दिया, बोले ये मैनेजर है, या फिर हमने इसको बोल दिया क्या, बोले मास्टर ग्लैंड हो गई। इसका नाम रख दिया हमने क्या, मास्टर ग्लैंड नाम इसका रख दिया। ठीक है भाई, अब मस्तिष्क भाई बड़ा होशियार प्राणी है। मस्तिष्क ने क्या करा, बोले पीयूष ग्रंथि को सारे के ऊपर कंट्रोल रखने का काम कर दिया, और उस पीयूष ग्रंथि के ऊपर भी मस्तिष्क ने कंट्रोल रखा है, किसकी सहायता से? हाइपोथैलेमस की सहायता से। हाइपोथैलेमस ने पीयूष ग्रंथि को अपने कंट्रोल में रखा है और पीयूष ग्रंथि ने बाकी सारी ग्रंथियों को। अब जैसे आपके शरीर के अंदर कोई भी काम कराना है, जैसे उन्हें कहा बच्चे की उम्र हो गई 16 साल, अब उसके अंदर द्वितीयक लैंगिक लक्षण आना चालू हो गए, उसकी आवाज़ भारी होने लगी, हाइट ज़्यादा बढ़ने लगी, मसल्स आने लगी, ये सारा काम कौन कर रहा है? वृषण कर रहा है। किसकी मदद बदौलत? टेस्टोस्टेरोन। अगर टेस्टोस्टेरोन अगर बनने में कुछ गड़बड़ करेगा, किसको पता चल जाएगा? पीयूष ग्रंथि। पीयूष ग्रंथि किसको? हाइपोथैलेमस को बता देगी। किसको बता देगी? हाइपोथैलेमस। तो सारी जानकारी किसके पास रहेगी? हाइपोथैलेमस के पास में। हाइपोथैलेमस क्या करता है? बोले पीयूष ग्रंथि के पास में इंफॉर्मेशन भेजता है। अब इंफॉर्मेशन भेजना है तो वो भी किसकी सहायता से भेजता है? बोले रसायन की सहायता से। और रसायन कौन सा? बोले रसायन मतलब हार्मोन। कौन सा हार्मोन? बोले मोचक हार्मोन। कौन सा हार्मोन बनाया इसने? मोचक हार्मोन बनाया। और इस मोचक हार्मोन का काम है किसके पास जाएगा? पीयूष ग्रंथि के पास में जाएगा और उसका नियंत्रण करेगा। ठीक है बेटा, इतनी कहानी समझ में आ गई। अब यहां से बनने वाले जमाने भर के सवाल तुम लोगों को बनेंगे। पहला सवाल, पिट्यूटरी पिट्यूटरी ग्रंथि, पिट्यूटरी ग्रंथि मतलब पीयूष ग्रंथि नियंत्रित होती है। अभी मैंने बताया किससे नियंत्रित होती है, हाइपोथैलेमस से नियंत्रित होती है। ठीक है बेटा, चलो आगे की ओर बढ़े। अगले सवाल पे अगर हम बढ़े, सुनना जरा, अगले सवाल से पहले मैं एक थोड़ी सी और खतरनाक सी चीज बता दूं तुम लोगों को। यहां पर ये जितनी भी ग्रंथियां हैं ये सब किसको बना रही है? रसायन, हार्मोन्स को क्या कर रही है? बना रही है। लेकिन इन हार्मोन्स को क्या करना, काम करने, हार्मोन के काम करने की जगह अलग अलग होती है। हार्मोन के काम करने की जगह अलग अलग होती है। पीयूष ग्रंथि ने वृद्धि हार्मोन बनाया, पीयूष ग्रंथि मस्तिष्क के पास वाले हिस्से में होती है। अब वो वृद्धि हार्मोन पूरे शरीर में काम करता है, पूरे शरीर में काम करता है। तो पीयूष ग्रंथि क्या करती है, उस वृद्धि हार्मोन को पूरे शरीर में छोड़ने तो जाती नहीं है, वो किस में डाल देती है? रक्त में डाल देती है। किस में डाल देती है? रक्त में। तो हमारे शरीर में, हमारे शरीर में जो ग्रंथियां होती है ना बेटा, हमारे शरीर में जो ग्रंथियां अभी मैंने पढ़ाई आपको, इन ग्रंथियों की अगर हम बात करें तो दो तरह की ग्रंथि होती है। कितनी तरह की ग्रंथि होती है? दो तरह की होती है। एक ग्रंथि तो ऐसी है भाई, दो तरह के होते हैं लोग, दो तरह से होते हैं। जैसे कि हम बोलते हैं कि भाई होता क्या है कि हमारे यहाँ कोई मेहमान आया, हम कोई मेहमान बहुत अगर करीबी है तो उसको बस स्टैंड तक छोड़ने के लिए जाएंगे, और कोई नहीं है तो उसको वहीं से क्या कर देंगे, रफा दफा कर देंगे। तो यहाँ पर भी शरीर में ग्रंथियां दो तरह की होती है। पहली ग्रंथियां तो ऐसी होती हैं जो मेहमान को, मेहमान बोले तो कौन बोले, हार्मोन को, जहां उसकी जरूरत है, जहां उसकी जरूरत है वहां तक छोड़ करके आए, जहां जरूरत है वहां क्या करे, छोड़ करके आए। तो मैं लिख दूं कि जहां पर जहां जरूरत वहां पर क्या करे, छोड़ करके आए। जहां जरूरत है वहां क्या करे, बोले छोड़ करके आए, छोड़े। ठीक है, तो एक तो ऐसी होगी ग्रंथियां जो बहुत समझदार हैं, जहां जरूरत है वहां छोड़ करके आ रहे हैं। कैसे छोड़ करके आ रहे हैं, इनके पास कोई साधन है क्या? तो बोले हाँ, इनके पास में साधन है। बोले क्या है? बोले इनके पास में नलिका होती है। क्या होती है? नलिका इनके पास में उपस्थित होती है। बाइक वगैरह नहीं है भाई पहुंचाने के लिए, इनके पास में क्या है, बोले नलिका उपस्थित है। बोले एक आधा एग्जाम्पल दे सकते हो क्या? हाँ बिल्कुल दे सकते हैं। देखो होता क्या है, जैसे आपका ये आमाशय है, ठीक है, और आमाशय के पास में ये आती है आपकी कौन सी वाली आंत, बोले छोटी आंत, ठीक है। अब यहीं पर आपके पास में एक ऑर्गन होता है, नाम हो गया हमारे पास में क्या, यकृत, ठीक है। और इस यकृत के पास में पित्त रस को बनाने का काम दिया गया है। यकृत को काम दिया गया है किसको बनाने का, पित्त रस को बनाने का, ठीक है। अब यकृत भाई पित्त रस तो बना रहा है, लेकिन बंदा बहुत समझदार है, इस पित्त रस को बोले जहां जरूरत है, कहां जरूरत है, बोले स्मॉल इंटेस्टाइन में जरूरत है, वहां तक छोड़ करके आ रहा है, ठीक है। कौन? यकृत। किसकी सहायता से? बोले इसके अंदर नलियां प्रेजेंट है, उपस्थित है, उसकी सहायता से छोड़ करके आ रहा है। तो यकृत रसायनों को, रसायन हार्मोन्स को हार्मोन्स को, एंजाइम को जहां जरूरत है वहां क्या कर रहा है, बोले पहुंचा करके आ रहा है। यकृत एक तरह की क्या है, ग्रंथि है, और जो जहां जरूरत है वहां पहुंचा करके आए, किसकी सहायता से, नलिकाओं की सहायता से। उस ग्रंथि को हम नाम दे देते हैं क्या, बोले बहिर्स्रावी, बहिर्स्रावी ग्रंथि नाम दे देते हैं। क्या नाम दिया, बहिर्स्रावी ग्रंथि बोल दिया, या फिर इसी को हम बोल देते हैं क्या, बोले इन्हीं का नाम हुआ है नलिका युक्त। इन्हीं को हम बोल देते हैं ये कैसी होती है, नलिका युक्त होती है। ठीक है भाई, नलिका युक्त। जैसे कि आपके पास में आ गया है क्या, यकृत, ये किसके अंदर आया, बहिर्स्रावी। और मैं बोल दूं ये सबसे बड़ी ग्रंथि है भाई, ठीक है, ये ध्यान रखना, ये क्या होती है, सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। अब कुछ ऐसी ग्रंथियां होती हैं जो कि बोले उनके जो मेहमान होते हैं, मेहमान होते हैं उनको जहां जरूरत है वहां छोड़ करके नहीं आएगी, जहां जरूरत है वहां छोड़ने का काम नहीं करेगी, वहां छोड़ने नहीं जाएगी। तो क्यों नहीं जा रही है, बोले इनके साथ में मजबूरी है। क्या मजबूरी है, बोले इनके अंदर बोले नलिका क्या है, नलिका क्या है, बोले अनुपस्थित है। नलिका, नलिका की अगर हम बात करें तो बोले इनके अंदर बोले क्या कंडीशन है, बोले नलिका अनुपस्थित हो गई है भाई, ठीक है, नलिका अनुपस्थित। और इन ग्रंथियों को जो कि अपने हार्मोन्स को जहां जरूरत है वहां छोड़ करके नहीं आएगी, कहां डाल देती है, बोले रक्त में डाल देती है। किसके अंदर डाल देती है, रक्त में डाल देते हैं, देती है। ठीक है भाई, इतनी कहानी समझ में आ रही है। तो इन ग्रंथियों को हम नाम दे देते हैं क्या, बोले इनका नाम हुआ है अंतःस्रावी ग्रंथि। इनका नाम हुआ अंतःस्रावी ग्रंथि नाम हो गया भाई, ठीक है, समझ में आ रही है। इन्हीं ग्रंथियों को हम बोल देते हैं, इन्हीं ग्रंथियों को हम बोल देते हैं क्या, बोले ये नलिका, ये नलिका विहीन होती है, नलिका विहीन होती है। ठीक है भाई, चलो जैसे बोले उदाहरण दो गुरुजी, कुछ उदाहरण दो, तो हम बोले किसको, बोले बोले थायराइड का अगर हम बोले थायराइड कैसी होती है, बोले नलिका विहीन होती है। मैं एक और एग्जांपल दूं किसका, बोले पीयूष ग्रंथि का। किसका नाम दूं, पीयूष ग्रंथि का अगर मैं बोलूं तो बोले ये भी कैसी होती है, नलिका विहीन होती है। मैं नाम दूं किसका, बोले अधिवृक्क का नाम दूं तो अधिवृक्क भी कैसी होती है, बोले नलिका विहीन होती है। लेकिन, लेकिन मेरे भाई एक बहुत ही बड़ी बात ध्यान रखना, एक बहुत ही बड़ी बात ध्यान रखना कि आपके पास में एक नाम आया है क्या, बोले अग्नाशय। किसकी बात कर रहे हैं, अग्नाशय की मैं बात कर रहा हूं। और जो अग्नाशय होता है इसे हम नाम दे देते हैं किसका, बोले अग्नाशय का नाम हुआ है मिश्रित ग्रंथि। इसका नाम हुआ क्या, बोले मिश्रित ग्रंथि। क्यों, बोले ये कुछ रसायनों को नलिका की सहायता से छोड़ने जाती है और कुछ को डायरेक्ट रक्त के अंदर डाल देती है। मतलब ये अंतःस्रावी में भी है और बहिर्स्रावी में भी है, इसलिए इसका नाम हुआ है क्या, मिश्रित ग्रंथि नाम हुआ है। चलो भाई आगे की ओर बढ़ा जाए। आगे अगर हम देखें, सवाल है हमारे पास में, हार्मोन को परिभाषित कीजिए, मधुमेह रोग किस हार्मोन के कम स्रावन से होता है। हार्मोन क्या होते हैं, तो बोले हमारे शरीर में ग्रंथियों के द्वारा स्थापित किए जाने कुछ रसायन, उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, हार्मोन बोलते हैं। अब मधुमेह क्या होती है, तो मैंने अभी आपको बोला, मैंने अभी आपको बताया था कि अग्नाशय, अग्नाशय किसको बनाता है? बोले अग्नाशय का काम है, अग्नाशय का काम है किसको बनाना? बोले इंसुलिन को बनाना। और इंसुलिन का काम होता है किसका नियंत्रण करना? बोले इंसुलिन ग्लूकोज के लेवल को क्या करेगी? नियंत्रित करेगी। अगर इंसुलिन नहीं है तो ग्लूकोज की मात्रा क्या हो जाएगी? बोले ग्लूकोज का लेवल क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। इंसुलिन नहीं तो ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाएगा और हम नाम दे देंगे उसको कि उस व्यक्ति को क्या हुआ? बोले मधुमेह रोग हो गया। उस व्यक्ति को क्या हो गया है? मधुमेह हो गया या फिर डायबिटीज हो गया। ठीक है भाई, तो यहाँ पर ये कहानी समझ में आ रही है। किसके द्वारा बनाया जाता है इंसुलिन? बोले पेंक्रियाज या फिर अग्नाशय के द्वारा बनाया जाता है। और क्या काम करता है? क्या काम करता है ये? बोले ये ग्लूकोज को किसे? बोले ग्लूकोज को किसमें बदल देता है? बोले ग्लाइकोजन में बदल देता है। ग्लूकोज को किसमें बदलता है? ग्लाइकोजन में। और ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदलने की ये जो प्रक्रिया है इसका नाम होता है ग्लाइकोजेनेसिस। कौन सी प्रक्रिया? ग्लाइकोजेनेसिस इसका नाम होता है। ठीक है भाई, तो ये हमारे पास में कहानी समझ में आ रही है। तो हार्मोन क्या हुए? बोले विशेष ग्रंथियों के द्वारा शारीरिक क्रियाओं का नियंत्रण हेतु अंतःस्रावी ग्रंथि क्या बनाती है? रासायनिक पदार्थ, उन्हीं को हम क्या बोल देते हैं? हार्मोन। मधुमेह रोग किसके कारण होता है? इंसुलिन की कमी के कारण होता है। इंसुलिन का काम होता है ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करता है, ठीक है, या फिर हम बोलते हैं बोले ग्लाइकोजेनेसिस, ग्लाइकोजेनेसिस को नियंत्रित करता है, शुगर के लेवल को कंट्रोल करता है और प्रोटीन संश्लेषण में भी ये इंपॉर्टेंट भाग रोल निभाता है। चलो भाई आगे की ओर बढ़े, आगे की ओर बढ़े। हमारे पास में ये टेबल दिया है, वही सारी चीजें हैं। इंसुलिन मैंने कहा अग्नाशय ने बनाया, रक्त में किसका नियंत्रण करेगा? शर्करा का, ठीक है। थायरॉक्सिन थायराइड ग्रंथि ने बनाया, उपापचय क्रिया का नियंत्रण करेगा। वृद्धि हार्मोन किसने बनाया? पीयूष ग्रंथि ने, सभी अंगों की क्या करवाएगा? वृद्धि कराएगा। टेस्टोस्टेरोन किसने बनाया? वृषण ने, द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का नियंत्रण करेगा। एस्ट्रोजन या फिर प्रोजेस्टेरोन किसने बनाया? अंडाशय ने, ये भी क्या करेगा? बोले लैंगिक अंगों का विकास और जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है मानसिक चक्र का नियंत्रण करेगा। एड्रीनेलिन की बात करें, एड्रीनल ग्लैंड या फिर इसी को हम बोलते हैं क्या? बोले अधिवृक्क बोलते हैं। अधिवृक्क के द्वारा बोले नियंत्रण किया जाएगा किसका? बोले विषम परिस्थितियों में लड़ने के लिए तैयार करेगा। मोचक हार्मोन कौन बनाता है? हाइपोथैलेमस बनाता है। पिट्यूटरी ग्रंथि से हार्मोन के स्राव को प्रेरित करता है, नियंत्रण में रखता है। ठीक है मेरे भाई, कहानी ये समझ में आ रही होगी, टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखना। ठीक है, आगे की ओर बढ़ा जाए, आगे की ओर बढ़ा जाए। सवाल है हमारे पास में नलिका विहीन ग्रंथियां क्या होती है? थायराइड ग्रंथि की रचना तथा उसके कार्यों का। नलिका विहीन ग्रंथियां मैंने अभी आपको बताया, अंतःस्रावी ग्रंथियों को हम नलिका विहीन ग्रंथि कहते हैं। ये अपने हार्मोन को सीधे रक्त के अंदर डाल देती है, जहां जरूरत होती है वहां तक पहुंचा करके नहीं आती। उदाहरण के तौर पर पीयूष ग्रंथि, थायराइड ग्रंथि, अधिवृक्क ग्रंथि, ये सारी नलिका विहीन ग्रंथि होती है। ठीक है, आगे सवाल में पूछा उसने क्या? थायराइड ग्रंथि की रचना। अच्छी बात है, थायराइड ग्रंथि कहां पर होती है मैं ये आपको बता दूं।
थायराइड ग्रंथि कहां पर होती है मैं बता दूं तो हमारे शरीर के अंदर बोले एक होता है क्या, श्वसन पाइप होता है, या फिर इसी को हम बोलते हैं श्वास नली बोलते हैं। इस श्वास नली, ये तो हुआ आपके पास में क्या बोले, ये हुआ आपके पास में श्वास नली, ठीक है भाई, ये हुआ आपके पास में क्या बोले श्वास नली। और इसके ऊपर वाला जो हुआ ना, इससे हम बोलते हैं बोले ये स्वर यंत्र हुआ, ठीक है, ये स्वर यंत्र वाला भाग हुआ, लैरिंग्स इसको हम बोलते हैं। तो इन दोनों का जो संधि स्थल होता है बेटा, यहां पर बोले यहां पर पाई जाती है कौन, बोले थायराइड ग्रंथि पाई जाती है, ठीक है। ये वाले हिस्से में बोले उपस्थित होती है कौन, थायराइड ग्रंथि उपस्थित होती है। ये वाले हिस्से में कौन पाई जा रही है, थायराइड ग्रंथि पाई जा रही है। अब हुआ क्या बेटा, यहां पर कि ये जो थायराइड ग्रंथि है ना, इसके दो अलग अलग हिस्से होते हैं, एक इधर वाला और इधर वाला, और दोनों हिस्से बीच में जुड़े हुए होते हैं एक संरचना के द्वारा, जिसे कि हम नाम दे देते हैं क्या बोले, इस्थमस। क्या नाम दिया, इस्थमस नाम दिया। तो ये जो हिस्सा हुआ इसका नाम हुआ क्या, इस्थमस। कितनी पालियों में है थायराइड ग्लैंड, तो बोले दो पालियों में, इसलिए इसको हम नाम दे देते हैं क्या बोले, ये द्विपालित होती है। कैसी होती है, द्विपालित संरचना होती है। कहां पर पाई जाती है ये मैंने बताया आपको। और ये देखने में कैसे दिख रही है, एच आकार, एच के जैसे दिख रही है, इसलिए हम इसको बोल देते हैं ये एच आकार की ग्रंथि होती है। क्या बनाती है, थायरॉक्सिन को बनाती है। थायरॉक्सिन क्या करता है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का क्या करता है, उपापचय का नियंत्रण करता है। यही सारी चीजें हमारे पास में इस क्वेश्चन का आंसर आती है, ठीक है भाई। चलो आगे की ओर बढ़े, यही सारी चीजें हमारे पास में इसका आंसर होती है। आगे बढ़े, आगे के सवाल पे हमारे घेंगा रोग का नियमन करता है। अब सुनना भाई, मैं यहीं पर आपको एक बात बता दूं कि ये जो थायराइड ग्रंथि है, ये जो थायराइड ग्रंथि है, थायराइड, इसने किसको बनाया है, थायराइड ने, बोले थायराइड ने बनाया थायरॉक्सिन को। और इस थायरॉक्सिन को बनाने के लिए, इस थायरॉक्सिन को बनाने के लिए बोले जरूरत पड़ती है किसकी, आयोडीन की जरूरत पड़ती है। किसकी जरूरत पड़ती है, आयोडीन। तो आयोडीन की सहायता से ही बोले क्या बनता है, बोले थायरॉक्सिन बनता है। अब अगर शरीर के अंदर आयोडीन नहीं होगा तो थायरॉक्सिन नहीं बनेगा, और थायरॉक्सिन नहीं बनेगा तो थायराइड ग्रंथि के ऊपर उसका जो मैनेजर है पीयूष ग्रंथि, वो उसको भाई चमकाएगा, वो उसके ऊपर प्रेशर बनाएगा, प्रेशर बनाएगा, पीयूष ग्रंथि उसके ऊपर प्रेशर बना रही है, और थायराइड ग्रंथि टेंशन ही टेंशन है, प्रेशर में आकर के क्या कर लेती है, अपने आकार को बढ़ा लेती है। आकार बढ़ जाता है, गले में एकदम आकार एकदम बड़ा हुआ सूजा हुआ सा दिखता है। हम उस परिस्थिति को बोल देते हैं, बोले क्या हो गया है, बोले घेंगा रोग हो गया है। क्या बोल देते हैं, घेंगा रोग। अब ऐसी परिस्थिति ना बने इसलिए जरूरी है कि हमें कंटिन्यूअसली क्या खाना चाहिए, बोले आयोडीन खाना चाहिए, ठीक है। तो अभी फिलहाल के समय बोले आयोडीन युक्त नमक बहुत ज्यादा क्या होता है, जरूरी होता है। क्यों, आयोडीन युक्त नमक मतलब उसके अंदर आयोडीन है, और आयोडीन हमारे शरीर में जाएगा, थायराइड ग्लैंड उस आयोडीन से किसको बना लेगी, थायरॉक्सिन को बना लेगी। और अगर आयोडीन युक्त नमक नहीं खा रहे हो तो क्या हो जाएगा, बोले घेंगा रोग हो जाएगा, ठीक है बेटा। तो सवाल है हमारे पास में कि घेंगा रोग का नियमन, घेंगा रोग का नियमन कौन करता है, बोले थायरॉक्सिन करता है। कौन करेगा, थायरॉक्सिन करेगा। आगे की ओर बढ़े, हमें अपने आहार में आयोडीन युक्त नमक लेना क्यों आवश्यक है? तो मैंने जैसा कि बताया कि आयोडीन युक्त नमक अगर नहीं लेंगे तो हमारे शरीर में थायराइड ग्रंथि का आकार बढ़ जाएगा और कौन सा रोग हो जाएगा? घेंगा रोग हो जाएगा। तो थायराइड ग्रंथि हिंदी में बोला अवटु ग्रंथि थायरॉक्सिन हार्मोन बनाने के लिए आयोडीन आवश्यक है। थायरॉक्सिन कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन तथा वसा के उपापचय और हमारे शरीर में नियंत्रण करता है ताकि वृद्धि के लिए क्या हो, उत्कृष्ट संतुलन उपलब्ध कराया जा सके। यदि हमारे आहार में आयोडीन की कमी है तो यह संभावना है कि हम क्या हो जाएगा, बोले गॉइटर हो जाएगा, या फिर इसी को हम नाम दे देते हैं किसका, बोले इसी को हम नाम दे देते हैं घेंगा रोग बोल देते हैं। इसी का नाम हो गया क्या बेटा, बोले घेंगा रोग इसका नाम हो गया। इसलिए आयोडीन युक्त नमक खाना बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। ठीक है, आगे का क्वेश्चन, दूराग्राही एवं खतरनाक स्थिति से निपटने में कौन सा हार्मोन सहायक है? दूराग्राही खतरनाक स्थिति, बोले जैसे डॉग पीछे लग गया, खतरनाक स्थिति, भागने की जरूरत है या लड़ने की जरूरत है, तो कौन सा हार्मोन सहायता करेगा? बोले एड्रीनेलिन करेगा। कौन सा करेगा? एड्रीनेलिन इसमें सहायता करेगा। ठीक है भाई, चलो आगे की ओर अगर हम बढ़े, जब एड्रीनेलिन, क्वेश्चन है, जब एड्रीनेलिन रुधिर में स्रावित होता है तो हमारे शरीर में क्या अनुक्रिया होती है? सारी चीजें आपको याद है, सुनना जरा ध्यान से। एड्रीनेलिन हमारे शरीर में निम्न प्रक्रियाओं की अनुक्रिया करता है। हृदय की धड़कन को क्या कर देता है, बोले बढ़ जाती है, ताकि मांसपेशियों में अधिक ऑक्सीजन की क्या हो सके, आपूर्ति हो सके। दूसरा, पाचन तंत्र और त्वचा में रुधिर की आपूर्ति आपूर्ति क्या हो जाती है, कम हो जाएगी। रुधिर की दिशा कहाँ रहेगी, कंकाल पेशियों तक, पेशियों तक रहेगी, ताकि मसल्स दौड़ने में सहायता करे। और ऐसी परिस्थिति में आपको भूख नहीं लगेगी, क्यों, बोले पाचन तंत्र में रक्त नहीं जा रहा है। ठीक है, और डायफ्राम तथा पसलियों की पेशी में क्या हो जाएगा, संकुचन। डायफ्राम क्या होता है, तो ये हमारे शरीर के अंदर यहाँ पे ये जो पाया जाता है इसको हम बोलते हैं क्या, डायफ्राम। और ये श्वसन की प्रक्रिया में क्या करता है, महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसीलिए बोले जो एड्रीनेलिन होता है वो किसके ऊपर काम करेगा, बोले डायफ्राम के ऊपर काम करेगा। चलो भाई आगे की ओर बढ़े। अगला हमारे पास में सवाल है कि भाई पादप में कितने प्रकार की गतियां पाई जाती है। पादप की अगर बात करें तो पादप के अंदर बोले गतियां दो तरह की गतियां होती हैं। कितनी तरह की? दो तरह की गतियां होती है। पहला तो होता है वृद्धि पर आश्रित। पहली गति तो हुआ कौन सा, वृद्धि पर आश्रित, मतलब जो वृद्धि के साथ में हो रही है उसे हम बोल रहे हैं क्या बोले, वृद्धि पर आश्रित। और दूसरी गति हो गई क्या बोले, वृद्धि पर अनाश्रित, मतलब जिसके अंदर वृद्धि का कोई लेना देना नहीं है, वृद्धि वृद्धि पर अनाश्रित। ठीक है भाई, अब वृद्धि पर अनाश्रित की अगर हम बात करें तो जो छुईमुई के अंदर आपने गति देखी थी ना, उसमें जो गति हुई है, जो गति हुई है वो गति में वृद्धि का कोई लेना देना नहीं था। तो जो छुई मुई की गति है, छुई मुई की जो गति है वो वृद्धि पर अनाश्रित होती है, और जड़ों के अंदर होने वाली जो गति है वो किसके ऊपर आश्रित होती है, बोले ये वृद्धि पर आश्रित होती है। तो हमारे पास में आंसर आएगा क्या, दो प्रकार की गति पाई जाती है। ठीक है बेटा, चलो आगे की ओर बढ़े अगले सवाल पे। पादप हार्मोन क्या है, किन्हीं तीन पादप हार्मोन के नाम। भाई पादप हार्मोन हो या फिर जंतु हार्मोन, ये रसायन होते हैं जो कि उस जीव के अंदर बहुत सारी प्रक्रियाओं का नियंत्रण करते हैं। ठीक है, तो विभिन्न प्रकार के रासायनिक पदार्थ को जो पौधों की वृद्धि और विभेदन में क्या होते हैं, बोले क्रियाओं पर नियंत्रण करते हैं, उसी को हम क्या बोल देते हैं, पादप हार्मोन। पहला हमारे पास में आता है क्या, ऑक्सिन। ऑक्सिन पौधों की वृद्धि में क्या होता है, सहायक होता है। हमेशा ध्यान रखना कि ये जो ऑक्सीजन होता है ना बेटा, जैसे मैंने कहा कोई एक प्लांट लगा हुआ पौधा, उस पौधों के अंदर अभी जस्ट वो जर्मिनेट उगना चालू हुआ है, ठीक है। अब उगना जब चालू हुआ है तो इसके अंदर इसका ये जो तना है ना बेटा, इसका ये जो स्टेम है, ये जो तना है, इस तने के अग्रभाग में ये यहाँ पर बोले बनता है कौन, बोले ऑक्सीजन बनता है। कौन बनता है, ऑक्सीजन। हमेशा तने के अग्रभाग में कौन बन रहा है, बोले ऑक्सीजन बन रहा है। और ऑक्सीजन का काम होता है बोले वृद्धि में क्या करता है, सहायता करता है, ठीक है। दूसरा हार्मोन जिब्रेलिन की बात कर रहे हैं, जिब्रेलिन का भी हमारे पास में काम हुआ, ये क्या करता है, बोले ऑक्सीजन की तरह ही तने की वृद्धि में क्या होता है, सहायक होता है। और साइटोकाइनिन की बात करें तो ये कोशिका विभाजन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। और चौथा हमारे पास में आता है एब्सिसिक अम्ल। इसके बारे में बस सीधी सी बात ध्यान रखना कि ये उल्टे काम करेगा। क्या करेगा, उल्टे काम। जैसे पत्तियों को अगर गिराना है तो एब्सिसिक अम्ल काम करेगा, ठीक है। पौधे की वृद्धि को रोकना है, एब्सिसिक अम्ल काम में आएगा, ठीक है। फूलों को अगर गिराना है, एब्सिसिक अम्ल। सारे जितने भी उल्टे काम है, ये बहुत ही ज्यादा मस्तीखोर बच्चा है, कौन बोले, एब्सिसिक अम्ल, एब्सिसिक एसिड, ठीक है। सारे उल्टे काम इसी के द्वारा किए जाएंगे। वृद्धि को रोकने का कार्य करेगा, पत्तियों का मुरझाना, पत्तियों को गिराना, वो इसके द्वारा किया जाता है। चलो भाई आगे बढ़े, हमारे पास में सवाल आता है ऑक्सीजन पौधों में कहाँ संश्लेषित होता है। अभी मैंने बताया पौधों में ऑक्सीजन कहाँ संश्लेषित होता है, तो बोले प्ररोह के जो पादप के अंदर जो तना होता है उसके अग्रभाग में ऑक्सीजन बनता है, ठीक है भाई। आगे नया सवाल, कौन सा तनों की लंबाई में वृद्धि करता है, तो मैंने अभी बताया था ऑक्सीजन भी लंबाई में वृद्धि करता है और जिब्रेलिन भी ऑक्सीजन की तरह ही काम करता है, इसलिए आंसर आ जाएगा आपके पास में ए और बी, दोनों आंसर हमारे पास में आएंगे। आगे के सवाल की ओर अगर हम बढ़े, कौन सा हार्मोन पत्तियां मुरझाती, कौन से हार्मोन से पत्तियां मुरझा जाती हैं? भाई पत्तियां मुरझा रही मतलब उल्टा काम है ये तो, ठीक है। पत्तियां मुरझाना अच्छा काम है क्या? नहीं, उल्टा काम है। और बताया मैंने कि उल्टे काम कौन करेगा, एब्सिसिक एसिड उल्टे काम करेगा। आंसर आएगा हमारे पास में सी वाला, ठीक है भाई। चलो आगे बढ़े बेटा, तो हमारे पास में सवाल आया है तंत्रिका तंत्र को परिभाषित कीजिए। तंत्रिका तंत्र के बारे में हमने अभी सुना, दो तरह का था, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र और एक था हमारे पास में क्या, परिधीय तंत्रिका तंत्र था। परिभाषा की बात करें तो प्राणियों में समझने, सोचने या फिर किसी चीज को याद रखने के साथ साथ शरीर के विभिन्न कार्यों में जो समन्वय और संतुलन स्थापित करे उसी को हम क्या बोल देते हैं, तंत्रिका तंत्र बोल देते हैं, ठीक है। और ये तंत्रिका तंत्र बहुत सारी तंत्रिका कोशिकाओं से मिलकर के बना हुआ होता है, जिन्हें कि हम न्यूरॉन्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं, न्यूरॉन्स। अगर इसका न्यूरॉन्स के अंदर हम बात करें बेटा तो सुनना जरा ध्यान से, इस तरह की न्यूरॉन की संरचना होती है, ठीक है। इस तरह की न्यूरॉन की एक संरचना अगर हम बात करें, बोले इसके अंदर इस तरह से बना हुआ है कौन, बोले न्यूरॉन। और इस न्यूरॉन के अंदर बोले कुछ अलग अलग हिस्से पाए जा रहे हैं। जैसे अलग अलग हिस्सों की अगर हम बात करें तो बोले इसके अंदर देखने को मिल रहे हैं इस तरह से कुछ ये ग्राही वाली संरचना है, ठीक है, जिन्हें कि हम बोलते हैं क्या, बोले दुमरिका बोलते हैं। इनका नाम हुआ है क्या, दुमरिका। ये जो संरचनाएं हैं इनका नाम हुआ है बेटा दुमरिका नाम हुआ है, ठीक है। इसी के अलावा इसके अंदर जो आपको ये पूरी संरचना दिख रही है, लंबी सी, जो लंबी सी संरचना दिख रही है, इस लंबी सी संरचना को हम नाम देते हैं क्या, बोले तंत्रिकाक्ष नाम दे देते हैं। इसका नाम हुआ है क्या, तंत्रिकाक्ष नाम हुआ है। तो सुनना भाई जरा कि इस तंत्रिका कोशिका के अंदर सबसे पहले तो ये मुख्य वाला भाग हुआ, इसके अंदर सेंटर वाले भाग में, केंद्रीय भाग में बोले कौन उपस्थित है, तो बोले यहाँ पर एक केंद्रक उपस्थित है। और ये जो हिस्से होते हैं इन हिस्से को हम नाम दे देते हैं, इनका नाम है क्या, बोले दुमरिका नाम होता है, ठीक है। और इन दुमरिका का काम होता है बेटा क्या करना, तो बोले यहाँ सूचनाएं उपार्जित की जाती है। मतलब मैंने कहा था ना आपके अंदर वो जो ग्राही की तरह मतलब जो सूचनाओं को लेने का जो काम करता है वो कौन कर रहा है, ये दुमरिका कर रहा है, ठीक है। इधर वाला जो पूरा, ये जो पूरा सेंटर वाला इतना जो हिस्सा होता है इसे हम नाम दे रहे हैं क्या, बोले ये हुआ कोशिका काय, इसका नाम हुआ है क्या, बोले कोशिका काय इसे हम बोलते हैं। इसके अलावा ये जो इधर वाला हिस्सा है, जो लंबा सा जो टेल जैसा हिस्सा आपको देखने को मिल रहा है, पूंछ जैसा एक हिस्सा, इस लंबे से टेल वाले हिस्से को हम नाम दे रहे हैं किसका, बोले ये होता है तंत्रिकाक्ष होता है। इसका नाम हुआ है क्या, तंत्रिकाक्ष। और तंत्रिकाक्ष के ऊपर इस तरह से कुछ संरचनाएं देखने को मिलती है, ठीक है। तो इसका नाम हम रख देंगे क्या, तंत्रिकाक्ष। और सबसे अंतिम वाला जो सिरा हो गया, इसका नाम रखा हमने क्या, बोले तंत्रिकाक्ष। तंत्रिकाक्ष का मतलब क्या है, काम क्या है, तो बोले यहां पर इन्होंने जितना भी ये जो मैसेज कलेक्ट करने का काम किसके पास में हो, दुमरी का। दुमरी का मैसेज लेगा और उस मैसेज को, सूचना को इलेक्ट्रिक करंट के फॉर्म में आगे लेकर के जाने का काम कौन करेगा, तंत्रिकाक्ष करेगा। कौन करेगा, तंत्रिकाक्ष। तो इससे होकर के सूचनाएं विद्युत आवेग की तरह क्या करती है, गति करती है। और जो आखिरी वाला हुआ इसे हम बोलेंगे क्या, बोले ये तंत्रिका का अंतिम सिरा है। तंत्रिका का ये क्या हुआ है, अंतिम सिरा है। और अंतिम सिरा के अंदर, इस अंतिम हिस्से के अंदर जो विद्युत आवेग है उसे हम किस में बदल देते हैं, बोले विद्युत आवेग को रासायनिक संकेत में क्या कर देते हैं, बदलने का काम करते हैं, ठीक है भाई। चलो अब आगे की ओर अगर हम बढ़े, ये पूरा डायग्राम है जो कि इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसे ध्यान रखना है। आगे की ओर अगर हम बढ़े इसी के अंदर, बोले आगे हमारे पास में सवाल आया है ऐच्छिक क्रिया प्रतिवर्ती क्रिया एक दूसरे से किस प्रकार भिन्न है। मैंने इस इस लेक्चर के स्टार्टिंग में ही बोला था, वो सारी प्रक्रिया जो हमारे नियंत्रण में नहीं है वो मेडुला ऑब्लांगेटा के नियंत्रण में है, उन प्रक्रियाओं को हम अनैच्छिक प्रक्रिया बोलते हैं, ठीक है। प्रतिवर्ती क्रिया के बारे में मैंने पढ़ाया था कि बाहरी उद्दीपन के कारण जो प्रक्रियाएं होती हैं उन्हें हम बोलते हैं प्रतिवर्ती क्रिया।
इसमें कौन महत्वपूर्ण होता है? मेरुरज्जु इसमें महत्वपूर्ण होता है। तो यहीं पर वो परिभाषा है कि भाई अनैच्छिक क्रियाएं वे क्रियाएं जिन पर हमारा नियंत्रण नहीं होता, जिन्हें हम सोच समझकर भी नहीं कर सकते, अनैच्छिक क्रियाएं कहलाती हैं। अनैच्छिक क्रियाएं मस्तिष्क के द्वारा नियंत्रित होती है और मस्तिष्क में भी कौन? मेडुला ऑब्लांगेटा के द्वारा। जैसे कि कौन हुआ हमारे पास में? हृदय धड़कन। प्रतिवर्ती क्रिया अचानक किसी उद्दीपन के प्रति जो अनुक्रिया होती है जिसमें मस्तिष्क संबद्ध नहीं होता, प्रतिवर्ती क्रियाएं कहलाती हैं। किसकी, कौन किसकी वजह से होता है? मेरुरज्जु की वजह से होता है। जैसे कि गर्म प्लेट को छू जाने पर हमारे हाथ का अचानक पीछे हट जाना, वो प्रतिवर्ती क्रिया होती है। यहां से इस क्वेश्चन में ये हो सकता है ये लाइन ना आए, आपसे बोल दे अनैच्छिक क्रिया को परिभाषित कीजिए और प्रतिवर्ती क्रिया को परिभाषित कीजिए, तब भी आपको यही आंसर लिख करके आना है, यही आंसर लिख करके आना है। यहां से एक सवाल और पूछा जा सकता है आपसे कि भाई ऐच्छिक गति या फिर ऐच्छिक क्रियाओं को परिभाषित कीजिए। तो ऐच्छिक क्रिया मतलब जो हमारे नियंत्रण में होती है, जो हमारे कहे अनुसार होती है, उसे हम बोलते हैं क्या भाई? ऐच्छिक गति बोलते हैं। जैसे कि यहाँ पर वे क्रियाएं जिन पर हमारा नियंत्रण होता है, अर्थात जिन्हें हम सोच समझकर भी कर सकते हैं, किसी उद्दीपन से संबंधित नहीं होती, ऐच्छिक क्रियाएं कहलाती हैं। जैसे कि इसका नियंत्रण कौन करता है? मस्तिष्क। हम चल रहे हैं, टहल रहे हैं, वो कौन सी प्रक्रिया है? ऐच्छिक क्रिया है। या फिर कुछ विशिष्ट भोजन खाने की इच्छा होना, कुछ नया नया खाने की इच्छा होना, वो भी क्या है? बोले ऐच्छिक प्रक्रिया है। ठीक है, हमने कहा आज तो गुलाब जामुन ही निपटाएंगे, तो वो किसके अंदर आ गई? हमारी इच्छा है गुलाब जामुन खाने की, ऐच्छिक क्रिया हो गई। ठीक है भाई, आगे के सवाल में अगर हम बढ़े बेटा, प्रतिवर्ती क्रिया तथा टहलने के बीच क्या अंतर है? मैंने कहा कि टहलना एक ऐच्छिक क्रिया है और प्रतिवर्ती क्रिया आपको पता है कि कोई बाहरी उद्दीपन के कारण जो होती है उसको हम बोलते हैं प्रतिवर्ती क्रिया। तो यहां पर उसी सवाल से हमारे पास में बनता है, प्रतिवर्ती क्रिया अचानक मिले किसी उद्दीपन के कारण होने वाली क्रिया है, हमारी सोचने समझने की क्षमता का नियंत्रण नहीं होता, सीधे मेरुरज्जु के नियंत्रण में होता है। और टहलना हमारी ऐच्छिक क्रिया सोचने समझने के ऊपर निर्भर करने वाली प्रक्रिया है। ठीक है भाई, चलो आगे अगर बढ़े हमारे पास में, तो हमारे जो 30 महत्वपूर्ण सवाल है बेटा वो यहाँ पे कंप्लीट होते हैं और उससे संबंधित जो आगे पीछे के सवाल है वो भी सारे के सारे कंप्लीट होते हैं। नियंत्रण और समन्वय में बनने वाले जितने भी जरूरी सवाल थे वो यहाँ पे सारे कंप्लीट होते हैं। एक सवाल मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ जो कि पिछले 2020 के अंदर up board में आया है, किससे संबंधित है? निम्नलिखित में से कौन सा टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का कार्य नहीं है? टेस्टोस्टेरोन मैंने बोला था वृषण के द्वारा बना बनता है, मेल हार्मोन होता है, पुरुष के लक्षण को क्या करता है? नियंत्रित करता है। अब देखते हैं ऑप्शन में, लड़कों में यौनावस्था के लक्षणों का नियंत्रण करता है, सही बात है भाई, ठीक है। दूसरा, शुक्राणुओं के उत्पादन का भी नियंत्रण करता है और हड्डियों तथा पेशियों का विकास करता है। मैंने कहा था कि मस्कुलर बॉडी बनाने का काम भी कौन करेगा? टेस्टोस्टेरोन करेगा। उपापचय प्रक्रिया का नियमन करता है, नहीं, इस प्रक्रिया का नियंत्रण तो थायरॉक्सिन के द्वारा किया जाता है, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर आएगा हमारे पास में डी वाला। ठीक है, कहानी सारी की सारी बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी।
सारे सवाल हमारे यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। होमवर्क में आपके लिए यही है कि इन्हीं सारे सवालों को बहुत ही अच्छे से तबीयत से धुआंधार अच्छे से याद कर लिया जाए, सारे वस्तुनिष्ठ को अलग से लिख लिया जाए और जो सवाल वाले हैं हमारे पास में अति लघुति लघुति उन्हें अलग से कर लिया जाए। क्यों बोले सारे के सारे सवालों के आने के अगर चांसेस बोले तो 99% तक कोई सा भी बोर्ड एग्जाम हो उसके अंदर इसके सबसे ज़्यादा चांसेस रहेंगे। ठीक है, पूरा लेक्चर बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद, जय हिंद। हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और यूं ही पढ़ते हुए रहो।